यस, तो सबसे पहले सभी लोगों को वेरी गुड इवनिंग दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग वहाँ पे बहुत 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 अच्छे होंगे, ठीक है। सो देखो यार, अभी तक मैंने वहाँ पे आप सभी लोगों का जो economics नाम का सब्जेक्ट है, बराबर है, तो आप सभी लोगों का मैंने वहाँ पे अभी तक तीन जो चैप्टर्स थे वो कंप्लीट किए। सबसे पहले मैंने आप लोगों का वहाँ पे फॉरेन ट्रेड ऑफ इंडिया, ये जो भी चैप्टर था चैप्टर नंबर टेन, वो अपन ने वहाँ पे देख लिया। उसके बाद मैंने आप सभी लोगों का वहाँ पे सेकंड चैप्टर जो है जिसका नाम है यूटिलिटी एनालिसिस, वो अपन ने वहाँ पे कंप्लीट कर लिया। ओके, उसके बाद मैंने आप सभी लोगों का चैप्टर नंबर फिफ्थ जो था जिसका नाम है फॉर्म्स ऑफ मार्केट, वो भी मैंने वहाँ पे आप लोगों का कंप्लीट कर दिया था, ठीक है। अभी देखो आज का मेरा जो भी ये क्लास होगा या आज का मेरा जो भी ये लेक्चर होगा दोस्तों, तो इस लेक्चर के अंदर यहाँ पे मैं आप सभी लोगों का चैप्टर नंबर थ्री का जो ए वाला पार्ट है, वो दो पार्ट है उसमें, थ्री यानी थ्री बी, ठीक है। तो ये वाली चीज वहां पे मैं आप सभी लोगों की क्या करने वाला हूँ बोलो मुझे, स्टार्ट करने वाला हूँ, तो अच्छे से ध्यान देना, पूरा कॉन्सेंट्रेट करना। और इसके साथ साथ अगर मैं आप सभी लोगों के साथ वहां पे बात करूँ दोस्तों, तो इतना याद रखो कि <clears throat> यहाँ पे कैसे होगा पता है क्या, कि जो भी आप लोगों का चैप्टर नंबर थ्री ए है, ठीक है, बेसिकली इसका जो वेटेज है वो आठ मार्क का है थ्री ए का, और दूसरा जो है उसका भी वेटेज आठ मार्क का है। ओके, मतलब three A plus three B मिला के आपका मिनिमम जो वेटेज है वो सोलह मार्क का वहाँ पे हो, जा, हो जाता है, which contains twenty percent of your board paper. Okay, eighty में से सिक्सटीन मार्क्स का मैंडेटरी आएगा, और साथ साथ में अगर आया तो ये बाईस मार्क तक भी इसका वेटेज बढ़ सकता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर यहाँ पे अपन क्या करेंगे, तो जो भी आपका इसका चैप्टर पार्ट नंबर वन है, किसका मुझे बताओ, चैप्टर नंबर थ्री का पार्ट ए, ओके, जिसका नाम है वहां पे demand analysis, ठीक है। तो ये वाला जो कंसेप्ट है दोस्तों वो अपन आज के लेक्चर में वहां पे क्या करेंगे मुझे बताओ, हम लोग वहां पे स्टार्ट करने वाले, तो प्लीज अच्छे से ध्यान देना, ठीक है ना। अभी देखो दोस्तों, जैसे आप सभी लोगों ने वहां पे देखा था या आप सभी लोगों ने ये सारी चीजें ऑलरेडी लास्ट इसमें पढ़ी हुई है कि मुझे एक बात बोलो, यूटिलिटी में अपन ने वहां पे क्या पढ़ा था दोस्तों, what do you mean by utility? Utility is nothing but the want satisfying power of the commodity, ठीक है। अगर किसी कमोडिटी में अगर मेरी इच्छाओं को पूरी करने की अगर ताकत है तो अपन क्या बोलेंगे मुझे बोलो, वो कमोडिटी में क्या है मुझे बोलो जल्दी से वहां पे दोस्तों, यूटिलिटी है। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। लेकिन मुझे एक बात बोलो कि मान लो अगर किसी चीज में अगर यूटिलिटी नहीं है, जैसे मान लो आप एक आधे रेस्टोरेंट में वहां पे खाना खाने को चले गए, ठीक है, लेकिन मान लो कि वो खाना आप लोगों को वहाँ पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, तो क्या आप वापस नेक्स्ट टाइम वो रेस्टोरेंट में वापस जाओगे क्या मुझे बताओ? नहीं जाओगे, समझा क्या? तो पहली बात इतना आप लोग याद रखना दोस्तों कि किसी भी गुड्स का या किसी भी सर्विस का या किसी भी चीज का वहाँ पे डिमांड होगा क्या नहीं होगा, ये किसके ऊपर डिपेंड होता है मुझे बोले दोस्तों, उसके यूटिलिटी के ऊपर डिपेंड होता है। समझा क्या? अगर किसी गुड्स में से अगर हम लोगों को वहाँ पे यूटिलिटी मिलता होगा तो अपन वहाँ पे वो गुड्स का क्या करते हैं मुझे बोलो, डिमांड करेंगे, अदरवाइज अपन वो गुड्स का वहाँ पे डिमांड नहीं करेंगे। समझा क्या? तो इतना याद रखना, utility is the basis for the demand of any goods and services. पहला समझा क्या? दूसरी बात, अभी देखो दोस्तों, जनरली डिमांड कौन करता है मुझे बताओ, तो डिमांड वहाँ पे जो करने वाले लोग होते हैं ना, उसको अपन वहाँ पे बोलते हैं दोस्तों कंज्यूमर। डिमांड कौन करता है वहाँ पे मुझे बोलो, कंज्यूमर करता है, ठीक है। कंज्यूमर मतलब कौन? तो consumer is the person who consumes goods and services, ठीक है। समझ में आया क्या? तो बेसिकली हम लोगों को ये जो भी चैप्टर है, ये वाला और इसके आगे वाला, ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है दोस्तों, तो जो भी अपने कंज्यूमर होते हैं ना, ये कंज्यूमर के बिहेवियर के बारे में यहाँ पे हम लोगों को स्टडी करना है। किसके बारे में स्टडी करना है मुझे यहाँ पे बोलो, तो जो भी अपना कंज्यूमर है उसके बिहेवियर के बारे में यहाँ पे हमको क्या करना है मुझे बोलो, स्टडी करना है, ठीक है। अभी ध्यान दो, सुनो मेरी बात। तो सबसे पहले अपन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों मीनिंग ऑफ डिमांड। क्या देखेंगे बोलो, मीनिंग ऑफ डिमांड, ठीक है। अभी देखो नॉर्मल लैंग्वेज में डिमांड मतलब क्या, तो डिमांड मतलब किसी भी चीज की इच्छा होना। समझ में आया क्या? जैसे फॉर एग्जांपल देखो, मेरे को शाम को चार बजे वहां पे बहुत भूख लगी थी और मुझे पाव भाजी खानी थी सच्ची में, तो मैंने पाव भाजी ऑर्डर कर लिया, मैंने पाव भाजी खा ली। तो मुझे एक बात बोलो, जब मेरे को पाव भाजी खाने की इच्छा हुई थी तो क्या वो, वो मतलब क्या बोलो, किसी चीज का मुझे चाहिए, वो चीज मुझे चाहिए ऐसा लगना, that is demand normal language में, ओके। मतलब क्या, to urge to have something, okay. Normal language में डिमांड मतलब क्या, अर्ज टू हैव समथिंग, किसी चीज को हमारे पास होना चाहिए ऐसा लगना, उसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं बोलो, डिमांड बोलते हैं एज पर नॉर्मल लैंग्वेज, ठीक है। But as per economics language demand मतलब थोड़ी सी अलग चीज वहां पे हो जाती है। तो economics के हिसाब से डिमांड मतलब क्या सर, तो देखो economics के हिसाब से किसी भी चीज का डिमांड अगर हमको होना चाहिए तो वो केस में वहां पे हमारे तीन कंडीशन सेटिस्फाई होने चाहिए। कितने कंडीशन बोलो, तीन कंडीशन। पहला कंडीशन क्या कि पहला हमारी वहां पे डिजायर होनी चाहिए। डिजायर मतलब क्या कि मेरे को चाहिए बाबा, एटलीस्ट मेरे मन में तो आना चाहिए ना कि वो मुझे चाहिए करके। डिजायर मतलब क्या बोलो, इच्छा, किसी चीज को परचेस करने की इच्छा होना। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे बहुत लगता है कि मैं जल्दी से जल्दी क्या करूं, मान लो हैरियर ले लूं, ठीक है, समझ में आया क्या? तो वो क्या है, मान लो डिजायर है, समझ में आया। दूसरा विलिंगनेस टू परचेस मतलब क्या दूसरा, अभी देखो बहुत बार क्या होता है कि लोगों के पास पैसा रहता है लेकिन उनको वो चीज को लेने के या वो चीज के ऊपर पैसा करने, खर्चा करने की इच्छा ही नहीं है। समझ रहे हो क्या मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ध्यान में आया क्या मैं क्या बोल रहा हूँ? जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरे को मान लो कि आईफोन लेने की कभी-कभी इच्छा होती है, लेकिन मैं बोलता क्या मतलब है डेढ़ लाख रुपया फोन के ऊपर डाल के, इसलिए मैं क्या करता हूँ पैसा रहने के बावजूद भी ले रहा हूँ क्या, मुझे बताओ, नहीं ले रहा हूँ। समझ में आया क्या? तो विलिंगनेस टू परचेस मतलब क्या दोस्तों कि पैसा रहने के बाद भी क्या अपन वो कमोडिटी के ऊपर रेडी क्या स्पेंड करने के लिए, उसको बोलते हैं विलिंगनेस। और तीसरा होता है एबिलिटी टू पे।
मतलब क्या, मेरी इच्छा बहुत है, ओके, मेरे को चाहिए भी हो लेकिन मेरे पास पैसा ही नहीं है मान लो उतना, तो क्या मैं ले पाऊंगा क्या नहीं ले पाऊंगा। तो किसी भी कमोडिटी का डिमांड अगर होना होगा तो वो केस में हमको तीन कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। पहला डिजायर, दूसरा विलिंगनेस टू पे, तीसरा ability to pay for the commodity. याद रहेगा पक्का मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। अभी देखो नेक्स्ट ध्यान देना, <clears throat> आगे उन्होंने क्या दिया है, according to Benham the demand for anything at a given price is the amount of it. जैसे फॉर एग्जांपल देखो, मान लो मैं वहां पे ना समझो एक शोरूम में गया, वॉचेस के शोरूम में मान लो मैं वहां पे चले गया, ठीक है। वहां पे जाने के बाद है ना मुझे मान लो एक बहुत प्यारी सी एक घड़ी दिखी, मान लो मुझे वहां पे ना समझो आ, कोई भी ब्रांड ले लो यार, कोई ब्रांड, कौन सा ब्रांड लेने का, मान लो फॉर एग्जांपल चलो मुझे रोल्स रोल्स रॉयस की इधर बाबा, मान लो फॉर एग्जांपल मुझे रोलेक्स दिखी या डीजल दिखी या पुलिस दिखी या फोसिल दिखी, ओके, या टॉमी हिलफिगर दिखी, कोई भी ब्रांड दिखी, ठीक है। तो मान लो फॉर एग्जांपल मैं शोरूम में गया और मुझे एक घड़ी वहां पे पसंद आई, मान लो पसंद आने के बाद मुझे वहां पे एक घड़ी जो अच्छी लगी वो उसकी कीमत थी थर्टी एट थाउजेंड रुपीज। कितने की थी बोलो? थर्टी एट थाउजेंड की पुलिस की एक घड़ी वहां पे मुझे अच्छी लगी, समझा क्या। अभी अगर मुझे मान लो वो अगर घड़ी चाहिए होगी तो मुझे क्या करना पड़ेगा, थर्टी एट थाउजेंड रुपीज उसको देना पड़ेगा और वो देके वो घड़ी को मुझे परचेस करना पड़ेगा। तो वो वही बोल रहा है ना कि demand for anything at a given price is the amount of it. तो जब तक मैं उसको उतने पैसे नहीं दूंगा तब तक क्या मेरी इच्छा पूरी हो सकती है क्या बोलो? नहीं हो सकती है, ठीक है। Which will be bought per unit at a time and price. अभी देखो ध्यान दो, बेसिकली इन दोस्तों अगर मैं डिमांड की वहां पे बात करूं तो डिमांड एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट है। डिमांड कैसा कॉन्सेप्ट है बोलो? रिलेटिव। और डिमांड जो है ना ये हमेशा टाइम और प्राइस के हिसाब से अपन करते हैं। मतलब क्या समझो, जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों देखो, मुझे एक बात बोलो, मंगलसूत्र जो होता है गले में जो पहनते हैं अपन, मंगलसूत्र पता है ना आप लोगों को, ठीक है, उसकी डिमांड अस्मिता कब करेंगी मुझे बताओ? जब उसकी शादी होंगी। अभी वो बात अलग है कि शादी में मामा के तरफ से मंगलसूत्र आता है, लेकिन मान लो फॉर एग्जाम्पल वो भाग के करने वाली है यानी उसका जो हस्बैंड है ना या उसका जो बॉयफ्रेंड है ना वो एक नंबर का गरीब है, ठीक है, तो सब खर्चे यही उठाने वाली है। आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? तो मुझे एक बात बोलो, वो मंगलसूत्र का डिमांड कब करेगी मुझे बताओ? जब वो टाइम आएगा। ध्यान में आ रहा है क्या? जैसे फॉर एग्जाम्पल ऐसा कभी होगा कि अस्मिता ऐसे ही तू ब्लड बैंक में गई, बोले दो थैला दो वाला, चलो एक एक लीटर के वहां पे खून चाहिए मेरे को, ऐसा होगा क्या? दीदी ने बहुत खून चूस लिया मेरा, ऐसा होगा क्या मुझे बताओ? नहीं होगा। तो मतलब किसी गुड्स का डिमांड है ना अपन कोई स्पेसिफिक टाइम पे ही करते हैं। जैसे देखो ना, मान लो फॉर एग्जाम्पल जैसे स्वेटर है तो ठंडी के दिनों में ही करेंगे अपन उसका डिमांड। समझ में आ रहा है क्या? स्विमिंग कॉस्ट्यूम है, उधर आप जब रेगिस्तान में जाओगे तब करोगे क्या? क्या स्विमिंग पूल में जाते टाइम करोगे? समझ रहे हो ना? मतलब किसी भी चीज का जो डिमांड, हाँ मैं रेती में वो तैर लूंगी, ठीक है बाबा, किधर भी तैर, तो आपको समझ में आ रहा है क्या? तो किसी भी चीजों का डिमांड होगा या नहीं होगा वो किसके ऊपर डिपेंड है मुझे वहां पे बोलो, टाइम के ऊपर है। दूसरा क्या बोल रहा है, प्राइस के ऊपर। अभी देखो आप मुझे एक बात बोलो, अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल दोस्तों किसी गुड्स का कीमत अगर ज्यादा होगा, किसी गुड्स का कीमत अगर ज्यादा होगा तो अपन उसका डिमांड करेंगे क्या रे? शायद नहीं करेंगे। यानी किसी गुड्स का प्राइस अगर, माय मिस्टेक, किसी गुड्स का मैंने डिमांड बोला क्या अभी, किसी गुड्स का प्राइस ज्यादा होगा तो अपन उसका डिमांड करेंगे क्या बोलो? नहीं करेंगे। यानी किसी गुड्स का प्राइस मान लो कम है तो अपन उसका डिमांड करेंगे क्या? करेंगे। तो क्या मैं बोलूं क्या ऐसा कि किसी भी गुड्स का डिमांड होगा या नहीं होगा, या होगा तो कितना होगा, उसके प्राइस के ऊपर भी डिपेंडेंट है टाइम के साथ साथ, ठीक है। उसके आगे देखो वहां पे उन्होंने हमको दिया डिमांड शेड्यूल। ध्यान देना अच्छे से, मैं वापस वापस बोल रहा हूँ, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, मैं फटाफट फटाफट आगे चले जाऊंगा, ठीक है। अनुष्का समझ में आ रहा है कि तेरे को क्या चल रहा है? <laughs> ओके। अभी देखो आगे कॉन्सेप्ट है तुम्हारा डिमांड शेड्यूल। अभी याद रखो जब भी शेड्यूल ये वर्ड आएगा ना तब आपको याद रखना है टेबुलर रिप्रेजेंटेशन। शेड्यूल मतलब क्या याद रखना है मुझे वहां पे बोलो, टेबुलर रिप्रेजेंटेशन वहां पे याद रखना है, समझा क्या? तो इतना याद रखना दोस्तों कि डिमांड शेड्यूल मतलब क्या, तो demand schedule is nothing but the tabular representation जो क्या करेगा मुझे बताओ, which will show the functional relationship between price and quantity demanded. बोलो समझा क्या? मतलब यहाँ पे क्या होगा दोस्तों कि डिमांड शेड्यूल क्या रहेगा, एक टेबल रहेगा जो हम लोगों को वहां पे बताएगा कि कितने प्राइस पे वहां पे लोग कितने क्वांटिटी को लेने के लिए तैयार है। बोलो समझा क्या नहीं समझा? ध्यान में आ रहा है क्या तुमको? तो इतना याद रहेगा पक्का। Demand schedule is nothing but the tabular representation of the functional relationship. Demand schedule is the tabular representation which will show the functional relationship between price and quantity demanded. बोलो समझा क्या? अभी देखो ये जो भी तुम्हारा <clears throat> डिमांड शेड्यूल होता है ना, ये डिमांड शेड्यूल तुम्हारा दो टाइप का होता है। पहला होता है तुम्हारा वहां पे कौन सा, इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल, और दूसरा होता है तुम्हारा कौन सा, मार्केट डिमांड शेड्यूल। पहले कौन सा होता है मुझे वहां पे बोलो, इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल, और दूसरा कौन सा होता है बोलो, मार्केट डिमांड शेड्यूल, ठीक है। अभी what is individual demand schedule sir? तो देखो individual demand schedule is the schedule, okay, जहां पे क्या होगा तो एक, एक कस्टमर का वहां पे क्या होगा बोलो, डिटेल दिया रहेगा। मतलब क्या समझो, इसमें इसका डेफिनेशन ये होगा, individual demand schedule is nothing but the tabular representation which will show the functional relationship between price and quantity demanded of a consumer. एक कस्टमर, देखो होता है ना यार ऐसा, <clears throat> जैसे मान लो फॉर एग्जांपल देखो, मैं मान लो मार्केट में वहां पे एप्पल लाने को गया, ठीक है। अभी ना एप्पल लाने के बाद जब मैं गया ना <clears throat> तो वहां पे मुझे सामने वाले ने बोला, समझो जैसे एप्पल का कीमत कितना है, तो उसने मेरे को बोला सौ रुपया किलोग्राम है सर, यहाँ पे सस्ता मिलता है, सौ रुपया किलोग्राम है। तो मैंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, तीन किलोग्राम दे दे। <clears throat> समझा क्या? अभी मान लो मैं एप्पल लेने को समझो पूना में गया, ओके, हुआ है मेरे साथ ऐसा, उसने मेरे को कितना बोला था पता है तुमको, चार सौ रुपया किलोग्राम बोला था मेरे को। कितना बोला था, चार सौ रुपया। फिर उसको बोला कितने किलो चाहिए तू बोल दे, मैं तेरे को टेम्पो भर भेज देता, समझा क्या? हाँ, उसको फिर उस वो झगड़े कर करके मैंने बराबर एक सौ अस्सी रुपया से लिए थे उसके पास से, वो बात अलग है, ठीक है, बट आप समझ रहे हो ना मेरी बात में क्या बोल रहा हूँ।
तो हाँ भैया अपन बार्गेनिंग में बिल्कुल नहीं शर्माते यार, तुम्हारी समझ बार्गेनिंग करते नहीं, बहुत बार्गेनिंग करता हूँ, ठीक है। अगर ज्यादा माजे ऐसे किया तो अपने भाव पे लेने का, अगर लगा तो छोड़ देने का, ठीक है। एक दिन नहीं खाया तो मरता नहीं इंसान, समझ में आया क्या? चार गुना पैसे दे के क्या मतलब मुझे बताओ। ओके तो देखो बात समझ लो मैं क्या बोल रहा हूँ आप लोगों को कि नहीं भैया जो है वो है, है क्या नहीं? हम्म ठीक है। उतने बार तो मैं चार बार होटल में जाके एप्पल जूस पी के आऊंगा सौ सौ रुपए का, मस्त है एकदम, है क्या नहीं? चलो सुनो मेरी बात ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो देखो इतना याद रखना यार आप दोस्तों कि ना <clears throat> जैसे जब चार सौ रुपया किलोग्राम बोला तो मान लो मैंने बोला उसको आओ एक काम कर <laughs> दो एप्पल दे दे, ढाई सौ ग्राम दे दे मान ले, ठीक है, या मान लो कि पाँच सौ ग्राम दे दे, समझा क्या? तो यहाँ पे क्या हुआ, कस्टमर वही चे, क्वांटिटी भी मतलब आइटम भी वही ले रहा है जो पहले ले रहा था, लेकिन प्राइस डिफर हो गया तो उसका वहाँ पे डिमांड भी डिफर हो गया, समझा क्या? तो देखो वही बोल रहा है वो क्या, individual demand is a quantity of, पहले इंडिविजुअल डिमांड मतलब क्या, तो इंडिविजुअल डिमांड मतलब किसी भी एक कंज्यूमर का demand, that is individual demand. आणि इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल मतलब क्या, <clears throat> तो individual demand schedule is nothing but the tabular representation showing different quantities of a commodity at the different prices by a consumer. समझा क्या? ध्यान में आ रहा है? एक सिंगल कंज्यूमर अलग-अलग प्राइजेस पे कितने अलग-अलग क्वांटिटी लेने के लिए तैयार है, ये हमको वहां पे जो भी टेबल बताएगा that is called as, यहाँ पे मुझे बताओ जल्दी से दोस्तों, इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल अपन इसको बोलेंगे, समझा क्या? अभी दूसरा वहां पे होता है अपना कौन सा बोलो, <clears throat> इंडिविजुअल डिमांड कर्व। अगला कॉन्सेप्ट क्या समझो, अभी देखो जब भी तुमको कर्व आएगा ना, कर्व, जैसे शेड्यूल मतलब क्या याद रखा तुमने, टेबुलर रिप्रेजेंटेशन, बराबर है क्या? वैसे कर्व मतलब याद रखने का <clears throat> तुम्हारा कौन सा बोलो, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। क्या रहेगा यहाँ पे मुझे बोलो, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन रहेगा, समझा क्या? तो देखो क्या होता है, जब भी मैं ये टेबल को वहां पे ग्राफ के ऊपर अगर डाल दूंगा ना, क्या बोल रहा हूं मैं, अगर मैं टेबल को अगर ग्राफ के ऊपर प्लॉट कर दूंगा ना, तो वो मेरा वहां पे क्या बन जाएगा बोलो, कर्व बन जाएगा। क्या बन जाएगा मुझे बोलो, कर्व बन जाएगा, समझा क्या? तो डिमांड कर्व, डिमांड कर्व मतलब क्या, demand curve is nothing but the graphical representation of the demand schedule. क्या बोला मैंने, डिमांड कर्व मतलब क्या, graphical representation of the demand schedule, ठीक है। अगर मैं इंडिविजुअल डिमांड कर्व अगर बोल रहा हूं तो मैं क्या करूंगा, individual demand schedule is, individual demand curve is nothing but the graphical representation of the individual demand schedule. अगर मैं इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल को ग्राफ पे डालूंगा तो इंडिविजुअल डिमांड कर्व बनेगा। अगर मैं मार्केट डिमांड शेड्यूल को ग्राफ पे डालूंगा तो मार्केट डिमांड कर्व बनेगा। समझा क्या नहीं समझा मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो यहां तक क्लियर है क्या मुझे बताओ? नहीं, हमेशा याद रखना दोस्तों, मुन्नी को क्या पसंद है मुझे बताओ, बेस पसंद है। मुन्नी को क्या पसंद है, बेस। यानी बेस उसको हमेशा क्वांटिटी में पसंद है। अनुष्का कैसे पसंद है बोलो, क्वांटिटी में। तो हमेशा याद रखना बेस मतलब एक्स एक्सिस, तो आपका एक्स एक्सिस पे हमेशा क्या रहेगा बोलो, क्वांटिटी रहेगा, और वाई एक्सिस पे आपका हमेशा वहां पे प्राइस रहेगा। वाई पे क्या रहेगा मुझे बताओ बच्चों, प्राइस रहेगा। एक्स पे क्वांटिटी, वाई पे <clears throat> नेक्स्ट, अभी ध्यान देना, सुनो मेरी बात। देखो दोस्तों हमेशा याद रखना, जो भी तुम्हारा दीदी तेरा देवर दीवाना, दीदी मतलब डिमांड कर्व, ठीक है, <clears throat> ये हमेशा कैसे रहता है बोलो, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड रहेगा। ये हमेशा कैसे रहेगा मुझे बोलो, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड रहेगा, ऐसा समझा क्या नहीं समझा मुझे बताओ। Demand curve is always left to right downward slope, clear है क्या मुझे बताओ, ठीक है। क्यों ऐसा, इसका रीजन समझो, क्योंकि देखो दोस्तों प्राइस यानी क्वांटिटी डिमांडेड का जो रिलेशनशिप है वो निगेटिव है। जब ज्यादा प्राइस होती है तो कम क्वांटिटी डिमांड होती है, जब कम क्वा-, जब कम प्राइस होती है तो ज्यादा क्वांटिटी डिमांड होती है। तो इसके वजह से वहां पे कैसा रहेगा बोले, यहाँ पे <clears throat> इनवर्स रहेगा। क्लियर है क्या मुझे बताओ, पक्का समझ में आयु तुमने आटलू, पक्का क्लियर है कि यहाँ तक मुझे बोलो, ठीक है, ओके। <clears throat> अभी देखो नेक्स्ट क्या दिया है समझ लो। अभी अपन यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों मार्केट डिमांड शेड्यूल के बारे में। मैंने आपको क्या बोला, शेड्यूल मतलब क्या, टैबुलर रिप्रेजेंटेशन, बराबर। अभी अपन मार्केट की जब भी बात करेंगे तो मार्केट मतलब एक इंसान क्या बहुत सारे इंसान मुझे बताओ, मार्केट में यहाँ पे अकेला थोड़ी रहेंगे, मेरे जैसे बहुत सारे लोग रहेंगे। तो देखो ना, मुझे एक बात बोलो, जैसे मान लो कि सामने वाले ने मेरे को यहाँ पे एक्स मतलब मान लो यहाँ पे आप समझ लो बनाना, ठीक है, एक्स मतलब क्या पकड़ लो, बनाना पकड़ लो, मान लो, मान लो बनाने का कीमत दस रुपए है <clears throat> तो क्या दस रुपए पे हर एक लोग हर एक सेम टू सेम क्वांटिटी लेंगे क्या? <clears throat> जब मान लो बनाने का कीमत वहां पे दस रुपए है समझो, तो ए वहां पे बोल रहा मेरे को पांच बनाने दे ये प्राइस पे, ठीक है ना। बी मान लो बोल रहा दस बनाना दे, सी मान लो बोल रहा है पंद्रह बनाना दे, तो हर एक लोगों का सेम प्राइस पे सेम कमोडिटी का डिमांड एक जैसा है क्या अलग अलग है मुझे बताओ, अलग अलग है। तो इतना याद रखना दोस्तों <clears throat> कि ये प्राइस के ऊपर, ये प्राइस के ऊपर वहां पे हर एक जो कस्टमर है, ओके, हर एक जो कंज्यूमर है वो टोटल मिला के वहां पे कितना डिमांड कर रहा, that is called as what, market demand. इसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं मुझे बताओ बच्चों, मार्केट डिमांड बोलते हैं। बोलो समझा क्या नहीं समझा, पक्का क्लियर है क्या यहाँ तक मुझे बताओ, ठीक है। मार्केट डिमांड मतलब क्या दोस्तों कि कोई भी कंज्यूमर वहां पे उतने प्राइस पे वहां पे कितने क्वांटिटी डिमांड कर रहा है उसको अपन वहां पे बोलते हैं दोस्तों <clears throat> मार्केट डिमांड। बोलो समझा इतना आप लोगों को, ठीक है। अभी याद रखना, सुनो अगला तुमको उन्होंने दिया है वहां पे मार्केट डिमांड शेड्यूल। तो मार्केट डिमांड शेड्यूल मतलब वही है, market demand schedule is nothing but what, tabular representation which will show the functional relationship between price and quantity demanded by all the consumer, by all the consumer. Market में जितने भी कंज्यूमर है वो सारे कंज्यूमर का अगर मैं मिलाऊंगा तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, मार्केट डिमांड शेड्यूल मिल जाएगा। ओके, अभी नेक्स्ट उन्होंने दिया वहां पे market demand curve. Market demand curve मतलब क्या, वेनेवर, सुनो मेरी बात, मार्केट डिमांड कर्व मतलब क्या दोस्तों कि जब भी वहां पे मैं मार्केट डिमांड शेड्यूल को ग्राफ के ऊपर प्लॉट कर दूंगा, जब भी मैं मार्केट डिमांड शेड्यूल को ग्राफ के ऊपर डाल दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, मार्केट डिमांड कर्व मिलेगा। तो market demand curve is nothing but what, graphical representation of the market demand schedule, ठीक है। और देखो हमेशा याद रखना <clears throat> जब भी आप वहां पे मार्केट, मार्केट का कर्व बनाओगे ना वो टाइम पे you will not consider individual person's demand. Instead of individual person demand you will consider price of the commodity and market demand. आपका एक्स एक्सिस पे ये आएगा यानी वाई एक्सिस पे ये आएगा। इससे आप लोगों को वहाँ पे कोई मतलब रहेगा कि मुझे वहाँ पे बोलो नहीं रहेगा। बोलो समझा क्या नहीं समझा? इतना पक्का क्लियर है क्या मुझे बताओ, ठीक है। <clears throat> ओके वेरी गुड। चलो नेक्स्ट देखो, ध्यान दो। आगे उन्होंने वहाँ पे हमको दिया है reasons justifying the downward sloping of the demand curve. मैंने आपको क्या बोला, डिमांड कर्व कैसा रहता मुझे बोलो, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड कैसे रहता, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड रहता, बराबर है क्या नहीं? तो ऐसा क्यों? तो पहला दिया लॉ ऑफ डीएमयू। अभी मुझे एक बात बोलो आप, लॉ ऑफ डीएमयू में वहाँ पे अपन ने क्या देखा कि बाबा the utility derive from the commodity always decreases, always diminishes, होता है क्या नहीं होता है, ठीक है ना। अपना जो भी यूटिलिटी है दोस्तों वो हमेशा क्या होता है बोलो, कम होता है। तो हर एक लोगों को पता है ना ये चार दिन की चांदनी है, पता है क्या नहीं मुझे बताओ। ये जो भी चीज है ये चार दिन की बस क्या है दोस्तों, चांदनी है। उसके बाद वहां पे वो क्या हो जाएगा, पुराना हो जाएगा। इसलिए वहां पे जो कस्टमर है हमेशा क्या करता है मुझे बोलो, लोएस्ट प्राइस पे वहां पे किसी भी कमोडिटी को लेने की कोशिश करता है। देखो उन्होंने वही लिखा है, we have seen that marginal utility goes on diminishing with the increase in the stock, therefore <clears throat> consumer tend to buy more when the price fall and vice versa, implies that demand curve is a downward sloping. बराबर है, गलत है? ये भी तो होता है ना यार। देखो मैं खुद का एग्जांपल बोलता, ठीक है। <clears throat> पहले ना मेरे को आप पे मोबाइल घड़ी इसका बहुत पागलों जैसे शौक था, ठीक है। बट ना बाद बाद में क्या हुआ, जैसे मान लो कि बहुत सारे मोबाइल ले लिए, बहुत सारी घड़ियां ले ली, एक टाइम ऐसा आता कि नहीं कि बाबा ठीक है लिया, दो चार दिन उसमें से मजा आती, बाद में फिर ठीक है नॉर्मल है। होता है कि नहीं होता है बोलो ऐसा? <clears throat> शायद आपके साथ भी ऐसा होता होगा, यस और नो, ठीक है। जब आप मान लो कि लाइफ की पहली बाइक लोगे ना तब आपको बहुत भारी लगेगा, लेकिन जब आपके पास वहां पे दो चार गाड़ियां हो जाएंगे ना अलग अलग, मान लो आपने पहले एक ली फिर दूसरे एक ले ली, फिर एक टाइम बाद है ना आपको उसमें से इंटरेस्ट कम हो जाएगा। समझ में आ रहा है क्या? तो ये तुम्हारा क्या होता है, वो लॉ ऑफ डीएमयू होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो इनकम स्टेटमेंट, ठीक है। अभी इनकम स्टेटमेंट मतलब इनकम इफेक्ट मतलब क्या कि देखो दो तरीके के गुड्स होते हैं, एक होते हैं भंगार क्वालिटी के गुड्स जिसको अपन बोलते हैं इंफीरियर गुड्स। कौन से बोलते हैं? इंफीरियर गुड्स, ठीक है, जो चीप क्वालिटी के गुड्स होते हैं। जैसे मान लो for example X Y brand की वहां पे चप्पल आप पकड़ लो, समझ रहे हो, मैं नाम नहीं ले सकता, ठीक है आप, लेकिन इतना समझ लो एक्स वाई जेड ब्रांड की आप वहां पे क्या कर लो, मान लो चप्पल पकड़ लो, ठीक है। और मान लो फॉर एग्जाम्पल दूसरे कोई अच्छे ब्रांड की चप्पल पकड़ लो, समझ में आया क्या? अभी जैसे फॉर एग्जाम्पल पहले आप वहां पे क्या करते थे, <clears throat> सौ रुपए की जोड़ी लेते थे आप, होता है ना, देखो रास्ते पे मिलता है, देखो सौ रुपए सौ रुपए ऐसे ऐसे बाजा बाजा के बता दिया चप्पल को, यस और नो मुझे बताओ, ठीक है। तो पहले आप वो चप्पल लेते थे बराबर, और दूसरे फिर आप एक आधे जब आपका इनकम बढ़ गया तो आप वही चप्पल ज्यादा लोगे क्या मुझे बताओ? क्या उसके जगह पे मान लो आप एक आधे ऐसे शोरूम में जाओगे जहाँ पे एसी लगा रहेगा, एक आधी चिंटी आपको बताएगी सा हाउ मे हेल्प यू सा, है ना, सब समझ रहे हो ना मेरी बात में क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आप वहां पे क्या करोगे मुझे बोलो, बाद में ब्रांडेड शॉप में आप चले जाओगे, यस और नो मुझे बताओ, जहाँ पे आप समझ लो यार बाकी की बात है, ठीक है, यस और नो।
तो जो भी गुड्स अच्छे क्वालिटी के गुड्स रहते हैं ना उसको बोलते हैं नॉर्मल गुड्स, ठीक है। अभी जनरली क्या होता है दोस्तों कि जब भी लोगों का इनकम बढ़ता है तब लोगों का नॉर्मल गुड्स का डिमांड बढ़ जाता है। ध्यान में आके जैसे मान लो एक आधे एक्स वाई जेड ब्रांड ले लो, ठीक है, जैसे मान लो आप लोगों को अगर मैं बोलूं समझो तो चलो लिवाइस की जीन्स ले लो, ठीक है, ध्यान में आ रहा है क्या? तो लिवाइस की जीन्स मान लो आप लोगों का अगर इनकम बढ़ गया, जैसे चार हजार रुपए की मान लो जीन्स आती है, तीन चार हजार तो मिनिमम रहती है उसकी, ठीक है ना। तो मुझे एक बात बोलो कि जब आप मान लो कि पचास हजार रुपया महीना कमाते रहेंगे तब शायद आप लोग वहां पे हजार पंद्रह सौ की जीन्स पहनते रहेंगे, समझ। अभी कुछ वो बात अलग बाबा, कुछ कुछ लोग अलग चीज रहती है, है क्या नहीं बोलो। इनकम इतना दिखा हुआ इतना वो नहीं बोल रहा मैं, नॉर्मल इंसान की बात कर रहा हूँ बाबा, कि जिसका इनकम मान लो अगर बीस तीस हजार रुपया रहेगा तो शायद वो हजार डेढ़ हजार की जीन्स पहनेगा, समझ में आ रहा है क्या? लेकिन जिस मान लो कि जब आपका इनकम बीस हजार से लेके दो लाख रुपया महीना होगा तब आप फिर भी हजार वाली जीन्स पहनोगे क्या? देखो वो डिफर करता है, बट नॉर्मली इंसान थोड़े से हायर क्वालिटी के गुड्स लेता है, यस और नो। एंड जब भी मान लो कि दो लाख से पांच लाख होगा तो आप वही दो चार जीन्स और ले लोगे एक साथ, समझ रहे हो? अभी ये मत बोलना सर हम आर्मनी पे जाएंगे, ठीक है, वो आगे की बात है, लेकिन आप समझ लो मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो इतना याद रखना दोस्तों, जब इनकम बढ़ता है ना तो तुम्हारे नॉर्मल गुड्स का डिमांड बढ़ता है, और इनकम कम होता है तो नॉर्मल गुड्स के डिमांड वहां पे क्या हो जाता है बोलो, कम हो जाता है। ये समझा, इसलिए भी तुम्हारा डाउनवर्ड रहता है। आगे सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, अभी देखो दो चीजें समझो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल दो ब्रांड है, एक मान लो मुफ्ती है, दूसरा मान लो स्पाइकर है, दो ब्रांड से समझ लो, ठीक है। अभी ना <clears throat> दोनों के कपड़े बहुत अच्छे हैं, मान लो फॉर एग्जाम्पल, ओके। अभी मान लो फॉर एग्जांपल मुझे ना वहाँ पे समझो स्पाइकर का कपड़ा लेने को जाना था, मान लो कि स्पाइकर के शर्ट्स लेने थे कैजुअल, यानी स्पाइकर के कुछ जीन्स लेनी थी, ठीक है। अभी मान लो मैं स्पाइकर के शोरूम में जा ही रहा था, इंटर जस्ट कर रहा था, लेकिन मैं मुफ-, मुफ्ती के शोरूम में मुझे लगे वहां पे दिखा फ्लैट, फ्लैट नाइन्टी परसेंट ऑफ। ऐसा कभी होता नहीं है, लेकिन मान लो दिख गया, ठीक है। मैंने उसको पूछा क्यों रे इतना, बोले कुछ नहीं, मेरे को खत्म कर देने का है स्टॉक, जाने का है उधर नागालैंड जाने का है बोल रहा है घूमने के लिए, ठीक है, इसलिए स्टॉक खाली कर रहा हूँ। कोई भी चीज रहेगी यार, तो फिर अपन क्या करेंगे मुझे बताओ, इंस्टेड ऑफ परचेसिंग या instead of buying that Spykar, okay we will buy what, Mufti वाले कपड़े। समझ में आ रहा है कि मैं आप लोगों को क्या बोल रहा हूँ, ठीक है ना। तो इसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं बोलो, सब्स्टिट्यूशन। जो गुड्स का कीमत अगर कम होगा ना, अपन instead of buying the goods of higher prices we will prefer to buy what, goods of the lower prices, समझा कि इसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट बोलते हैं। समझ में आ रहा है पक्का मैं क्या बोल रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट देखो अपन क्या पढ़ रहे हैं वैसे बाबा, what are the reason for downward sloping of demand curve, समझा ना। आगे उन्होंने दिया मल्टीपर्पज यूज। जैसे फॉर एग्जांपल देखो दोस्तों, अभी देखो जैसे बहुत बार ऐसे होता है, मेरे साथ तो होता है कभी कभी यार। उस दिन मैं एक शोरूम में गया था एक्स वाई जेड, वहां पे ना मैं सितंबर महीने की बात है, ठीक है, तो वहां पे ना एक बहुत प्यारा जैकेट था जिसका कीमत नॉर्मली होता है साढ़े आठ से नौ हजार रुपया। उस टाइम पे वो जैकेट मिल रहा था सिर्फ तीन हजार रुपए में। कितने मिल रहा था, तीन हजार में मिल रहा था, ठीक है, मैंने ले लिया वो।
क्यों रे बाबा? क्योंकि मेरे को पता है दो महीने बाद लगने वाला है। चलो बाबा वो टाइम पे हमारे यहाँ पे बारिश भी चल रही थी, वो एक्चुअली ठंडी वाला जैकेट था, लेकिन चलो लेदर का फील होने की वजह से थोड़ा बहुत बारिश में भी चल जाता है। तो मुझे एक बात बोल, मुझे पता है ना कि बाबा ये जैकेट ठंडी में भी काम को आएगा, ये जैकेट मैं पार्टी में भी पहन के जा सकता हूँ, ये जैकेट मैं वहां पे समझो फॉर एग्जाम्पल बारिश के सीजन में भी पहन सकता हूँ। तो इससे मेरे मल्टीपल वांट्स फुलफिल हो रहे थे क्या नहीं हो रहे थे, मुझे बताओ। तो इतना याद रखना कि जब भी किसी भी कमोडिटी अगर मल्टीपर्पज अगर उसका यूज रहेगा तो अपन उसका प्राइस कम होने के बाद डिमांड एकदम से बढ़ा देते हैं। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूँ? नेक्स्ट न्यू कंज्यूमर। अभी मुझे एक बात बोलो, मान लो फॉर एग्जाम्पल दोस्तों आईफोन का 15 प्रो मैक्स जो मॉडल है, कौन सा है को पता नहीं उसका इतना, मान लो इसका कीमत समझो एक लाख पचास हजार रुपया, कितने का आता है? उतने का ही आता रहेगा ना शायद, एक पचास का आता रहेगा ना बाबा, एक लाख पचास हजार रुपया का मान लो फॉर एग्जाम्पल वो मोबाइल है, ठीक है। कल जाके क्या हो गया क्या मालूम दोस्तों, स्टीव जॉब्स तो अभी नहीं रहे ना, लेकिन मान लो फॉर एग्जाम्पल अभी जो, अम, एप्पल कंपनी को चलाने वाला चिंटू है मान लो, उसके सपने में मान लो मेरी मैं चले गए, मेरी आत्मा चली गई, यानी उसको क्या मालूम क्या हो गया, दूसरे दिन उसने आईफोन डायरेक्ट दस हजार रुपया कर दिया। तो मुझे एक बात बोलो, डेढ़ लाख का फोन जब दस हजार होगा तुम नए नए मेरे जैसे जनता भी ले लेंगे क्या नहीं ले लेंगे, मुझे बताओ उसको। समझ में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ? तो whenever prices of any goods falls या डिक्रीजेस, वहां पे नए कस्टमर का रेंज क्या हो जाता है मुझे बोलो, बढ़ जाता है उसमें। समझ में आया कि मैं क्या बोल रहा हूँ? तो कहीं ना कहीं पे उसकी वजह से भी वहां पे क्या हो जाएगा दोस्तों, डिमांड उसका बढ़ जाएगा, ठीक है। When the price of commodity falls, new consumer class appear who can afford the commodity. अभी वो अफोर्ड कर सकते हैं वैसे वाली चीज है, ठीक है। आगे देखो, चलो अभी अगला यहां तक पक्का क्लियर है ना आपको, समझ में आया क्या? आगे अपना वहां पे टाइप्स ऑफ डिमांड। अभी देखो बेसिकली वहां पे अपने डिमांड के पांच टाइप है। पहला डायरेक्ट डिमांड। अभी देखो डायरेक्ट डिमांड मतलब क्या दोस्तों, ऐसी डिमांड जो मेरी इच्छा को डायरेक्टली फुलफिल कर सकती है। Direct demand is that demand which directly satisfy want of the commodity, या which directly satisfy what want of any person. समझा कि मैं क्या बोल रहा हूँ? जैसे फॉर एग्जांपल देखो, मान लो वहां पे ना दोस्तों, मेरे को है ना वहां पे मान लो कि बहुत बुखार आया है, ठीक है। तो मैंने वहां पे मान लो फॉर एग्जाम्पल क्या किया, दुकान में गया और उसको बोला वहां पे समझो पैरासीटामोल दे दे। समझ में आया क्या? तो क्या ये पैरासीटामोल खाने के लिए शायद मेरे यहाँ पे बुखार कम होगा कि नहीं होगा बताओ? होगा। तो that is called as what, direct demand. Direct demand मतलब वो कौन करेगा बोलो, जिसको लेने का है वो खुद करेगा। समझा कि जैसे अपना मान लो सावन है, गया शराब के दुकान, बोला चले एक चपटी दे दे, समझा क्या? तो उसकी क्या हो गई बोलो, डायरेक्ट वहां पे जो इच्छा है वो वहां पे उसकी पूरी हो जाएगी। समझ में आया क्या? That is called as what, direct demand. बोलो क्लियर है क्या? दूसरा होता है इनडायरेक्ट डिमांड। दूसरा क्या होता है दोस्तों, इनडायरेक्ट डिमांड। समझ में आ रहा है क्या? अभी इनडायरेक्ट डिमांड मतलब क्या है? अभी मेरे पास एग्जांपल ऐसे बहुत सारे, लेकिन रेगुलर बैच नहीं ना, अपने जल्दी जल्दी उड़ाना है, समझो, ध्यान दो, समझो मेरी बात। इनडायरेक्ट डिमांड मतलब क्या दोस्तों पता है क्या? किसी और चीज को फुलफिल करने के लिए किसी और चीज की डिमांड करना। समझ में आ रहा है कि? जैसे फॉर एग्जाम्पल देखो दोस्तों, सावन भैया को आज शाम को न्यू ईयर है, सेलिब्रेट कर रहे हैं, बराबर। तो उसके लिए वहां पे क्या कर रहे हैं, मान लो चने की दुकान में जाके चने ले रहे हैं। आप समझ रहे हो मेरी बात में क्या बोल रहा हूँ, ध्यान में आया क्या नहीं आया, ठीक है। या फॉर एग्जाम्पल और एक मैं यहाँ पे बात बोलता हूँ, समझ लो, ठीक है। जैसे देखो दोस्तों, मान लो है ना, मैं एक बिल्डर हूँ। बिल्डर मतलब ऐसा वाला बिल्डर नहीं, बिल्डर मतलब वो जो घर वर बनाते हैं ना वो वाला बिल्डर, ठीक है। तो मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं एक बिल्डर हूँ दोस्तों, और मैं मान लो कि लोगों को आप उनके सपनों का घर बना के दे देता हूँ। क्या काम करता हूँ बोलो, अपन सादा काम नहीं करते भाई, लोगों के सपने पूरे कर रहे हैं, आप समझ रहे हो ना। तो लोगों के सपनों के घर में बना के वहां पे देता हूँ। उसके लिए मैं वहां पे क्या करता हूँ, मान लो वो क्रश सैंड पता है ना आपको, वायु वायु, उसका मैं ऑर्डर करता हूँ मान लो। तो ये क्या हो गया बोलो, इनडायरेक्ट डिमांड वहां पे हो गया, समझा क्या। सीमेंट मंगा रहा हूँ मान लो, इनडायरेक्ट डिमांड हो गया, ठीक है। तो indirect demand is also known derived demand. Derived समझता है क्या तुम लोगों को पक्का? It refers to demand for goods which is needed for further production, ठीक है। मार्क करके रखना, indirect demand is also called derived demand. तीसरा कॉम्प्लीमेंट्री जॉइंट डिमांड, ठीक है ना। अभी देखो दोस्तों समझो, कॉम्प्लीमेंट्री जॉइंट डिमांड का एग्जांपल इसके पहले वाला जो दिया था ना मैंने सावन का, वो ज्यादा अच्छा वहां पे सूट हो जाएगा। वैसे समझ रहे हो ना आप लोग मैं क्या बोल रहा हूँ, चने चने, ठीक है, वो वाला याद रखना। अभी देखो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा पता है क्या, जैसे फॉर एग्जाम्पल समझो दोस्तों, अभी वहां पे क्या किया, जब भी सावन मान लो फॉर एग्जाम्पल दोस्तों उसकी शादी है मान लो, ठीक है, तो शादी में क्या करेगा, शर्ट के साथ और किसकी डिमांड करेंगे मुझे बताओ, सिर्फ शर्ट लेगा क्या, या पैंट भी लेंगे मुझे बताओ, पैंट भी लेंगे बाबा, समझा क्या। तो ये जरूरी है, शर्ट के साथ पैंट पहनना जरूरी है, समझे, तो सब लोग उसके पास ही देखेंगे फिर, ठीक है ना। हाँ तो आप समझ रहे हो, जैसे कार के साथ क्या जरूरी है बोलो, गैस डीजल और क्या क्या डालते हैं आप उसमें, पेट्रोल, वो जरूरी है। समझ में आ रहा है मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो that is called as what, joint demand, समझा कि जिसको आप मतलब अकेले नहीं यूज कर सकते। जैसे मोबाइल के साथ चार्जर है मान लो, बिना चार्जर का मोबाइल यूज कर सकते क्या दोस्तों आप लोग, नहीं कर सकते। That is called as what, complementary और जॉइंट डिमांड। आगे वहां पे तुम्हारा कंपोजिट डिमांड। कंपोजिट मतलब क्या, देखो दोस्तों, ऐसी चीज जो वहां पे हमारी मल्टीपल वांट्स को पूरी कर सकती है। जैसे मिक्सर है, मिक्सर, उसमें आप वहां पे टमाटर घुमाओ, उसमें आप वहां पे लहसुन घुमाओ, उसमें आप वहां पे शेंगदाने घुमाओ, सब लोगों सब चीज का करके देता कि नहीं देता है मुझे बोलो। उसमें आप मान लो आप जूस बनाओ, जूस, समझा क्या, तो क्या ये अपनी सारी इच्छा को पूरी कर सकती है कि नहीं बताओ। उसके लिए मुस्तकिम जो खा रहा है समझो, आप भी कुछ भी बनाओ, आप समझ रहे हो कि मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये सब अपनी क्या हो जाएगी मुझे वहां पे बोलो दोस्तों, वहां पे अपना ये कंपोजिट डिमांड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है अपना वहां पे कॉम्पिटिटिव डिमांड। कॉम्पिटिटिव मतलब क्या, the demand for the substitute goods. Competitive मतलब क्या दोस्तों, the demand for the substitute goods, समझा क्या। जैसे फॉर एग्जांपल समझो ना, मुझे एक बात बोलो, जैसे कॉफी और चाय ये सब्स्टिट्यूट है क्या नहीं मुझे बताओ, ओके। जैसे मान लो रेनॉल्ड का पेन और मान लो कि ट्राइमैक्स का पेन सब्स्टिट्यूट है क्या नहीं मुझे बताओ, ध्यान में आया क्या नहीं? रे, कौन सा रेनॉल्ड नहीं, कौन सा आता है वो रेनॉल्ड, किधर गाड़ी में किधर घुस गया बाबा, वो रेनॉल्ड्स कौन सा भी रहता है यार वो, समझ रहे हो ना? लेक्सी का बोलो या दूसरा कौन सा आता है, सेलो का बोलो, अरे जान देना मरने देना, दो अलग अलग मॉडल है ना, ठीक है। ये सब क्या है, ये सब क्या होता है मुझे यहाँ पे बोला लीजिए दोस्तों, इसको अपन वहाँ पे क्या बोलते हैं बोलो, कॉम्पिटिटिव डिमांड वहाँ पे बोलते हैं, समझा क्या? The demand for the substitute goods, ठीक है। तो पास समझा क्या आपको, डायरेक्ट इनडायरेक्ट याद रहेगा आगे का, कंपोजिट कॉम्पिटिटिव और कौन सा बोलो, joint joint demand, complementary demand, ठीक है। नेक्स्ट अभी देखो डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड। डिटर्मिनेंट्स मतलब ऐसी चीज है दोस्तों जिसके ऊपर अपना पे डिमांड डिपेंडेंट है, ओके। अभी देखो ना पहला डिटर्मिनेंट जैसे प्राइस, मुझे एक बात बताओ, ठीक है। अभी जैसे अथर्व मान लो आप देखो लॉलीपॉप खा रहा है कब से, एल्पेनलीबे लॉलीपॉप, बराबर है क्या? अभी आप लोग मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि एल्पेनलीबे लॉलीपॉप का कीमत पांच रुपए, इसलिए वो आप अभी इतने मजे से खा पा रहा है, लेकिन इसका कीमत अगर वहां पे समझो पांच हजार रुपया रहता तो खाए रहता क्या? मुझे बोला अथर्व तूने लॉलीपॉप, तू बोला रहता मरने देना उधर बाबा। समझ में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ? तो किसी भी गुड्स का डिमांड होगा या नहीं होगा उसके प्राइस के ऊपर भी डिपेंडेंट होता है कि नहीं होता है, मुझे बताओ। होता है, समझा कि तेरा बात अलग ही भैया, तो पचास हजार की रहेगा तो ही खाएगा ही नहीं। अभी देखो नेक्स्ट क्या दिया है, price determine the demand for the commodity to the large extent. If the price increases lesser will be the quantity demanded, if the price decreases higher will be the quantity demanded. बराबर है ना क्रिश? ए क्रिश, हाँ सर बोलना है, जाओ क्या आगे? यार, इतना वेट किया ना, ऐसा कर रहा है सिर्फ, ठीक है बाबा। चलो नेक्स्ट देखो, आगे देखो जल्दी से क्या दिया आपको फटाफट। अभी आगे अपन यहाँ पे करेंगे कौन सा बोलो, तुम्हारा इनकम, कौन सा करेंगे आगे, इनकम करेंगे, चलेगा क्या? अभी मुझे एक बात बोलो कि जब भी वहां पे लोगों का इनकम बढ़ेगा, लोगों का डिमांड भी बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा नॉर्मल गुड्स का? समझ रहे हो क्या नहीं समझ रहे हो बताओ। अरे मैं खुद का घर में एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, हमारे घर का एक एग्जांपल है। मेरी जो छोटी बहन है ना, ठीक है, पहले देखो हम लोग वहाँ पे एक रुपया का क्लिनिक प्लस का वो आती थी ना पाउच, वो यूज करते थे, बराबर है क्या? आजकल तुम देखोगे ना तो तुम्हारे घर में भी होता रहेगा यार ऐसे, आपको ऐसे डिब्बे के डिब्बे देखेंगे, जितना किराना नहीं भरते ना उतना मेकअप का नहीं शैम्पू का सामान रहता है घर में, होता है कि नहीं होता है मुझे बताओ, होता है कि नहीं? ये किसका इफेक्ट है मुझे बोलो आप, इनकम बढ़ने का, समझा क्या? होता है कि नहीं? देखो यार दो दो हजार रुपए एक शैम्पू आते हैं, बाल तो वही रहते हैं, लेकिन इतनी कहीं कहीं इज्जत देने लगे बाबा, वही नहीं समझा मुझे, ठीक है जाने दो छोड़ो। तो आप समझ रहे हो दोस्तों, जब भी अपना इनकम बढ़ेगा तब अपना वहां पे क्या होगा बोलो, डिमांड भी बढ़ जाएगा। बोलो समझा क्या नहीं समझा? इतना पक्का क्लियर है क्या यहाँ तक बोलो? आगे price of the substitute goods, ये अपन ने देखा आप पे, अगर मान लो दूसरे किसी की कीमत कम हो गई तो अपन अपना छोड़ के वो ले लेते, होता है कि नहीं होता है? मान लो समझो दोस्तों, मान लो फॉर एग्जाम्पल अपना सावन भैया है ना, मान लो मार्केट में गया, क्या लाने को गया, मान लो ऐसे एग्जांपल दो यार, नहीं नहीं ऐसे नहीं दे सकता मैं कुछ, ठीक है। मान लो फॉर एग्जांपल अपना सावन गया वहां पे बिस्लरी लाने, पानी की बोतल लाने गया, चलेगा, तो नॉर्मल बिस्लरी का कीमत उसको दिखाया, ये तो बीस रुपया की है बोल रहा है वो, और उसके बाजू में वहां पे एक थी दोस्तों, कौन सी थी, टिस्लरी थी, वो थी दस रुपया की एक लीटर। होता है कि नहीं, दस में भी मिलती है एक लीटर, आपको झूठ लगता रहेगा तो, ठीक है, समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो मुझे एक बात बोलो, गया था बिस्लर लाने लेके आया टिस्लरी, मुझे बताओ ध्यान में आया क्या? तो ये क्या हो गया मुझे यहाँ पे बोलो दोस्तों जल्दी से, प्राइजेस ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स, ये भी तो डिटरमाइन कर रहा है ना गुड्स का डिमांड होगा कि नहीं होगा उसका। प्राइजेस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, मुझे एक बात बताओ दोस्तों, मान लो दो हज़ार चौबीस में वहाँ पे, मान लो मतलब आने वाली वो बात अलग है, अपने मोदी जी वहाँ पे पंतप्रधान हो गए, ठीक है, इमेजिन करो आप ऐसा, ठीक है, आणि मोदी जी ने वहाँ पे क्या मन में आया पता नहीं, उन्होंने वहाँ पे डीजल कर दिया दोस्तों एक रुपया लीटर, कितना कर दिया, एक रुपया लीटर। देखो समझ रहे हो, तो जब भी एक रुपया अगर लीटर वहां पे हो जाएगा ना, जब भी डीजल का कीमत एक रुपया लीटर वहां पे मोदी जी ने कर दिया, बराबर है क्या? तो मैं तुमको बोलता भैया कल जाके लगे अपन ना बीएमडब्ल्यू लेके आ सकते, सही क्या गलत है मुझे बताओ, जिसका एवरेज पांच का रहेगा तो भी चलेगा, सही क्या गलत है। लेकिन मान लो फॉर एग्जांपल अगर इसका ही कीमत अगर डीजल का समझो जो अब नाइन्टी फाइव है, क्या है कितना है मेरे को पता नहीं, नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव कुछ रहेगा उसका कीमत आज, मान लो इसका कीमत वहां पे नौ सौ रुपया हो गया, तो लोग सोचेंगे कि नहीं बोलो कार लेने के इसमें डीजल की कार लेने के लोग सोचेंगे कि नहीं है सीएनजी भंगा रे, ठीक है, इतना हुआ क्या मुझे बताओ जल्दी, सीएनजी उतरना पड़ता सबको दस बार है। चलो देखो ध्यान दो इधर, सीएनजी में सबको उतरना पड़ता कि नहीं? मान लो घर में कोई बुढ़े बैठे रहेंगे तो उतरा उनको है क्या नहीं गैस भरने का, अरे क्या गैस भरने का बाबा अवघड है। चलो सुनो मेरी बात बाबा, जिसकी उसकी चॉइस, तो सीएनजी ले नहीं तो घोड़ा गाड़ी ले, ठीक है। हाँ डीजल में जो फील है ना किसमें नहीं है। चलो इतना हुआ कि मुझे बताओ जल्दी से, पक्का समझ में आया क्या आप लोगों को? ओके आगे नेचर ऑफ द प्रोडक्ट। अभी देखो दोस्तों, किसी चीज का यूज करना तुम अवॉइड ही नहीं कर सकते। जैसे देखो ना, नहाते समय साबुन यूज करते कि नहीं सब लोग, साबुन बोलो या क्या, तुम बहुत ही अगर स्टैंडर्ड रहेंगे तो वो कुछ वो आता है ना क्रीम, ऐसे ऐसे करके लगाते हैं तुम, क्या बोलते हो उसको, body wash, body wash,
Body
Body wash.
Hmm body wash बोलते, बराबर है गलत है? मुझे एक बात बोलो दोस्तों, ऐसा होगा क्या तुम्हारा कि तुम वहां पे बिना साबुन का नहाना चालू कर दिए पैसा बचाने के लिए, ऐसा कभी होगा क्या मुझे बताओ? क्या उसका यूज तुम अवॉइड कर सकते क्या? शैम्पू की जगह पे सर को रिन साबुन से नहा सकते क्या मुझे बताओ? नहीं हो सकता दोस्तों ऐसा। पता चले दूसरे दिन बूम कैसी थी और क्या से क्या हो गए दोस्तों, है कि नहीं, वैसा हो जाएगा। तो आप समझ रहे हो मेरी बात मैं क्या बोल रहा हूँ? इतना याद रखना बच्चों कि है ना, किसी चीज का यूज अगर आप अवॉइड ही नहीं कर सकते, जैसे फॉर एग्जाम्पल अपनी जो ये है ना सोनल दीदी, उसको मान लो दमे का त्रास है, वो बिना पंप के रह सकती है क्या मुझे बताओ? मैं मेडिसिन वाला पंप बोल रहा हूँ, ठीक है, समझ रहे हो ना आप लोग मेरी बात। उसके बिना रह सकती क्या मुझे बोलो? नहीं रह सकती, समझा क्या? तो ये नेसेसिटी है, ओके। तो इसके ऊपर भी डिमांड वहां पे डिपेंडेंट हो सकती है। आगे साइज ऑफ पॉपुलेशन, मान लो फॉर एग्जांपल दोस्तों, पहले तुम्हारे कॉलोनी में वहां पे आप और आप खुद ही अकेले ही रहते थे पूरे कॉलोनी में, ओके। लेकिन मान लो फॉर एग्जांपल आपकी वजह से वहां पे मान लो दो पाँच सौ लोग और रहने को आ गए, आपकी फैमिली अच्छी है, ओके, आपका घर अच्छा है, सारी चीजें सिक्योर्ड लगने लगी है, तो मान लो दो पाँच सौ लोग वहां पे और रहने लगे। तो मुझे एक बात बोलो, आप सुनो मेरी बात, मुझे एक बात बोलो आप लोग कि मान लो यहाँ पे पॉपुलेशन अगर बढ़ जाता है तो किसी भी गुड्स का डिमांड भी क्या होगा मुझे बताओ, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? पॉपुलेशन बढ़ा तो डिमांड भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। पॉपुलेशन कम हुआ तो डिमांड भी क्या होगा बोलो, कम होगा, ठीक है। आगे expectation about the future prices, मतलब क्या समझो, जैसे फॉर एग्जांपल देखो दोस्तों, अपनी जो कश्पी है ना, ठीक है, उसको मान लो फॉर एग्जांपल लेस का बहुत शौक है, लेस, लेस पता है ना आपको, होने के चिप्स आते देखो <coughs> लेस पता है ना, लेस, ठीक है। उसको आप ना खबर मिली उड़ती उड़ती, सैफ अली खान ने उसको फोन करके बोला, कश्मीर दीदी देख अगले टाइम से मेरा एडवर्टाइज का ब्रांडिंग का पैसा बढ़ाने वाला, तो ये लेस का कीमत जो है ना पचास रुपया का, ये होने वाला डेढ़ सौ रुपया, उसको लग रहा है इसका प्राइस बढ़ जाएगा, तो आज की अजीज क्या करेंगे बोलो, उसका वहाँ पे डिमांड करके खोली भर के लेस ला के रख देंगी, बराबर है, गलत है लगे है ना। लेकिन मान लो फॉर एग्जाम्पल उसको पता चला कि नहीं यार अभी ये सस्ते होने वाले हैं, ओके, तो फिर ये केस में अपन आज डिमांड करेंगे कि मुझे बोलो ज्यादा। मैं जब कॉलेज में था ना पुणे में, देखो दो हजार कब की बात है, तेरह चौदह की बात रहेंगी, तभी ना देखो हमारे टाइम पे पेट्रोल का पहले से आता था, उद्या रात्री पासून किंवा आज रात्री बारा नंतर पासून पेट्रोलची किंमत ही समजा ऐंशी रुपयापासून त्र्याऐंशी रुपये होणार आहे, ऐसा होता था भला, ऐसा न्यूज आता था पहले वाला क्या। तो हम लोग सब लोग क्या करते थे पता है क्या, रात को सोंडे जैसे पेट्रोल पंप पे जाके वहां पे टंकी फुल करके आते थे। क्यों ऐसा होता था मुझे बोलो? क्योंकि हमको पता है ना यार कि कल जाके इसका प्राइस बढ़ जाएगा, तो आज अपन क्या करेंगे, इसका ज्यादा डिमांड कर लेंगे। बोलो समझा क्या नहीं समझा, ठीक है। नेक्स्ट एडवर्टाइजमेंट। एडवर्टाइज मतलब देखो किसी लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, जैसे देखो ना बोरवीटा हो गया, फेयर एंड लवली हो गया, डव हो गया, डव पहले इधर सॉफ्ट इधर खरबुड़ा, ठीक है ना, वैसा होता है कि नहीं होता है मुझे बोलो, ठीक है। तो मुझे एक बात बोला, अगर ज्यादा एडवर्टाइज की तो क्या होगा, ज्यादा प्रमोशन होगा, ज्यादा चिंटी लोग अट्रैक्ट हो जाएंगी, किसके तरफ बोलो, फेयर एंड लवली के तरफ, बराबर है क्या गलत है? विंटर सीजन वाला फेयर एंड लवली, समझा क्या? तो फिर मुझे एक बात बोलो, तो उसका डिमांड भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा मुझे वहां पे बोलो, बढ़ जाएगा। और मान लो किसी चीज का अगर मान लो आप समझ रहे हो ना मेरी वजह से, लिपस्टिक के मान लो वो आती है ना कौन सी, वो बारिश के टाइम पे भी उसकी लिपस्टिक वैसी ही रहती, देखो एडवर्टाइज चल रही थी बीच में, हाँ हाँ वो मेरे को नहीं पता, मैंने लगा था, देखो बड़ा ब्रांड पता है रे, ओ
लैक्मे लैक्मे लैक्मे। सर ब्यूटी पार्लर है ना घर पे।
ओ ऐसा है क्या, ओ तो तू भी करता रहेगा आईब्रो वगैरह, तू भी करता क्या?
हाँ सलून है। नहीं सर अभी सीखना है।
ओ सीखना है तुझे, ओ ठीक है, चलो सुनो मेरी बात, मैं क्या बोल रहा हूँ ध्यान देना, ठीक है। तो देखो यार दोस्तों, ये जो चीजें होती ना, आ, क्या बोल रहा था मैं, लिपस्टिक, लिपस्टिक, समझा क्या? लिपस्टिक जो होती है, ठीक है, तो आप समझ रहे हो ना मेरी बात, मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर ज्यादा एडवर्टाइज की तो ज्यादा लोग अट्रैक्ट होंगे। बारिश में भी हमारी लिपस्टिक नहीं जाती, देखो है क्या नहीं, वैसी बात ध्यान में आया क्या मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो, तो उसका डिमांड क्या हो जाएगा मुझे बोलो, बढ़ जाएगा। चलो मेरे को जल्दी से आगे जाने दो, ठीक है। शिव शिव शिव, पवित्र हो जाए सब क्लास। आगे देखो next, taste habit and fashion, ठीक है। देखो दोस्तों अभी टेस्ट मतलब कि जैसे एखादे को एखादी चीज बहुत ज्यादा ही पसंद आ जाती है। मान लो फॉर एग्जांपल आपने जो क्रिश है ना, उसको आप लल्लू राम के गोलगप्पे बहुत पसंद है, जो आप ऐसे हाथ डाल के पानी हिलाता है, ओके, तो वो फिर वहां पे क्या करेगा, वो उसकी डिमांड हमेशा करते रहेगा। दूसरा मान लो वहां पे हैबिट है, हैबिट समझ रहे हो ना आप लोग, कोई कोई लोग होते हैं दोस्तों जिनको बड़ी लत लग जाती है किसी चीजों की, तो आप चाह के भी वो उसका डिमांड कम कर सकते हैं क्या मुझे बोलो? नहीं कर सकते। तीसरा फैशन, आजकल के फैशन तो अलग ही चलते हैं बाबा, स्टैंडर्ड भिखारी बोलता मैं उनको, ठीक है ना। मुझे एक बात बोलो, फटे हुए कपड़े पहनते क्या नहीं पहनते लोग? देखो पैर पे इधर उधर है क्या नहीं बताओ, ऐसा लगता है अब भी गिरे ही गाड़ी पे से, ध्यान में आया क्या? तो ये क्या होगा, मतलब फैशन के हिसाब से भी लोग वहां पे डिमांड करते हैं, ठीक है, कुछ भी निकलते छोड़ो। आगे लेवल ऑफ टैक्सेशन, अभी देखो अगर टैक्स बढ़ाया तो प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड कम होगा, टैक्स बढ़ाया तो प्राइस बढ़ेगा डिमांड कम, टैक्स कम तो प्राइस कम डिमांड ज्यादा। अदर फैक्टर जैसे क्लाइमेटिक कंडीशन है दोस्तों, आप अगर देखते रहेंगे जब बारिश का मौसम आता है दोस्तों तो चाय और भजे खाना बहुत अच्छा लगता है। पकौड़े होते हैं क्या नहीं होते हैं मुझे बोलो? क्लाइमेटिक कंडीशन, मेरे को भजे बोलने तुझे कुछ दिक्कत है क्या? हम्म ठीक है, रेनकोट बोल दो आप लोग, ठीक है। आगे रेनकोट की कभी जरूरत ही नहीं गिरी बेटा, क्योंकि बारिश में भीगने को तो जाते थे बाहर, है ना। आगे देखो चेंजेस इन टेक्नोलॉजी मान लो, समझ रहे हो ना आप लोग, वैसी बात। गवर्नमेंट पॉलिसी, गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्ट पॉलिसी कर दिया, अगर गवर्नमेंट ने अगर पॉलिसी स्ट्रिक्ट कर दी तो डिमांड कम होगा, पॉलिसी अगर थोड़ी ऐसी कर दी तो डिमांड ज्यादा होगा, समझा क्या। आगे कस्टम एंड ट्रेडिशन, परंपरा होती है देखो, जैसे दिवाली के टाइम पे अपन क्या पहनते, शेरवानी यानी कुर्ता पायजामा, ठीक है। मान लो कि ईद के टाइम पे जो मुस्लिम कम्युनिटी उसमें क्या पहनते, वो आता है ना कुछ तो ऐसे एकदम इसके वाला आता है देखो, वो बुरखा का क्या बोलते हैं यार आप लोग उसको, है ना, वो ऐसे एकदम ऐसे वर्क वाला रहता है, ठीक है ना, व्हाइट ऐसे मेल जो रहते हैं वो व्हाइट टोपी वोपी कुछ पहनते हैं ऐसे। तो हर एक का जो ट्रेडिशन होता है वो अलग अलग होता है कि नहीं होता है मुझे बताओ। इत्तर लगाते हैं मस्त एकदम, ऐसा होता है कि नहीं होता है बोलो। हम्म, इत्तर की बाटली पत्थर पे फोड़ो, तेरे जैसे मिलते घर वाली को छोड़ो, वैसी। चलो अभी देखो नेक्स्ट उन्होंने क्या दिया वहां पे, law of demand दिया हुआ है, ठीक है। अभी law of demand, मुस्तकीम तू ध्यान दे इधर बेटा, तू बेकू नको। हम्म, चलो सुनो मेरी बात, राइट। अभी नेक्स्ट उन्होंने वहां पे <laughs> दिया law of demand, ठीक है। तो देखो law of demand जो ये चीज है ना, किसने बोली? बोला अल्फ्रेड मार्शल ने। किसने बोली? अनुष्का उंगली पीछे। किसने बोली यहाँ पे? बोला अल्फ्रेड मार्शल नाम का एक चिंटू है, उसने बोला हुआ है, ठीक है। उसने एक बुक लिखा है प्रिंसिपल ऑफ economics 1890 में, ओके। क्या हुआ साहिल, याद आ रही क्या किसी चीज की?
हाँ तो आप भी पॉइंट सीखा है ना, मैं लत लग गई, कब से चल रहा है इधर, एकदम फील ले रहा तू है ना पेंसिल से। चलो सुना मेरी बात, ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ। <laughs> तो देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, समझो। तो law of demand जो है ना, ये अल्फ्रेड मार्शल नाम का एक बाबू है। कौन है? उन्होंने एक बुक लिखा प्रिंसिपल ऑफ economics, जो उन्होंने वहां पे लिखा था, पब्लिश किया था 1890 में। उसमें उन्होंने क्या बोला है, अकॉर्डिंग टू अल्फ्रेड मार्शल, वो क्या बोलता है, जब law of demand का स्टडी करने का ना भैया, वो टाइम पे मेरे को सिर्फ प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड, हार्दिक तुम मुंह पे कितना भी हाथ पैर बिल्डिंग रख तो भी मुझे ध्यान में आता तू बात कर रहा है, तो इधर देख तू, ठीक है, हाँ समझ में आया ना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो कुछ भी रख बेटा उधर, तूने पूरा गद्दी भी डाला तो भी मुझे समझेगा तू बात कर रहा है, तू इधर ध्यान दे मेरे पास, ठीक है, हाँ समझो मेरी बात। तो देखो यहाँ पे ना अल्फ्रेड मार्शल क्या बोलता, अगर मेरे को देखो उसको लगा सर ये ये डेम निकलेंगे ना, है भैया है सबका विषय समझा तूने, इधर देख। तो देखो law of demand जो होता है ना, वहां पे क्या होगा, अपन सिर्फ प्राइस और डिमांड के बारे में देखेंगे। वो बोलता तुम्हारी जो बाकी की चीज है ना, जैसे एडवर्टाइजमेंट हो गया, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स हो गया, प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हो गया, फैशन का जलवा हो गया, सब तुमको कांस्टेंट रखना है और तुम सिर्फ क्या करोगे, प्राइस और डिमांड देखोगे, समझा क्या। तो वो क्या बोलता, other factor remaining, other factor मतलब फैक्टर अदर देन प्राइजेस, समझा क्या। प्राइस कमोडिटी का प्राइस छोड़ के जो बाकी की चीजें उसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं, मुझे बोले जल्दी दोस्तों, अदर फैक्टर बोलते हैं। उसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं, मुझे बोलो दोस्तों जल्दी से, अदर फैक्टर वहां पे बोलते हैं। समझ में आया क्या पक्का मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है ना। तो इतना याद रखना दोस्तों, वो क्या बोल रहा है, यहाँ पे अपने जो अदर फैक्टर रहेंगे वो क्या रहेंगे, मुझे बोलो वहां पे कांस्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो वो क्या बोलता है, प्राइस और डिमांड का जो लफड़ा है ना, मतलब जो रिलेशनशिप है ना, निगेटिव है। कैसा है यहाँ पे, निगेटिव है। एक बढ़ी तो दूसरा कम होता, दूसरा बढ़ा तो पहला कम, मतलब आप समझ रहे हो ना, प्राइस बढ़ा तो डिमांड कम, प्राइस, अ, कम तो डिमांड ज्यादा। बोलो समझा कि नहीं समझा, ठीक है। उसको अपन यहाँ पे क्या बोलते हैं, प्लीज वीडियो ऑन रखो आप लोग, मैं लास्ट टाइम बोल रहा, ठीक है। तो इसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं, मुझे बोलो, इनवर्स रिलेशनशिप बोलते हैं। यहाँ पे रिलेशनशिप कैसा होगा मुस्तकीम, यहाँ पे मुझे बोलो इनवर्स होगा। बोलो समझा क्या नहीं समझा, क्लियर है क्या मुझे यहाँ तक बताओ, ठीक है। नेक्स्ट देखो उन्होंने वहां पे क्या बोला, अभी ये जो दिख रहा है तुमको dx is equal to f of p x, मतलब क्या दोस्तों, ये अपना इक्वेशन है, ठीक है। Demand is nothing but the function of price, okay. आगे देखो अभी एजम्पशन, अभी वो क्या बोल रहा कि अगर तुमको लगता है कि law of demand वहां पे तुम्हारा सेटिस्फाई होना चाहिए, तुमको अगर लगता है कि तुम्हारा law of demand अगर सेटिस्फाई होना चाहिए, तो वो केस में तुमको वहां पे ये कुछ एजम्पशंस वहां पे रखने पड़ेंगे। तुमको वहां पे क्या रखना पड़ेगा बोलो, कुछ एजम्पशंस वहां पे आप लोगों को रखने पड़ेंगे, ठीक है। पहला उन्होंने क्या दिया है, trust me voice is breaking to, oh trust me, मैं खुद पे ही भरोसा नहीं रखता तुमको। चलो सुना आगे, आगे दिया उन्होंने एजम्पशन, ठीक है। अभी पहला एजम्पशन क्या बोल रहा है वो, कि बाबा तुम्हारा जो लेवल ऑफ इनकम है ना कांस्टेंट रहना चाहिए। तुम्हारा लेवल ऑफ इनकम क्या रहना चाहिए मुझे वहां पे बताओ जल्दी से, कांस्टेंट रहना चाहिए। बोलो समझा क्या नहीं समझा आप लोगों को इतना? लेवल ऑफ इनकम वहां पे क्या होना चाहिए मुझे बोलो जल्दी से, वहां पे तुम्हारा कांस्टेंट होना चाहिए। बोलो समझा कि इतना, ठीक है। अभी इतना याद रखना, समझो मेरी बात, मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ आप लोगों को। मेरे पास भी स्माइली, हाँ तुम्हारे अकेले के पास है क्या? चलो सुनो मेरी बात, ध्यान दो। हाँ तो देखो अभी यहाँ पे लेवल ऑफ इनकम कांस्टेंट रहेगा। देखो लेवल ऑफ इनकम बढ़ गया तो प्राइस भी बढ़ा तो भी डिमांड बढ़ेगा ना यार। तो इसलिए हम लोगों को क्या करना है, बाकी की सब चीजें कांस्टेंट रखनी, तो ही law of demand वहां पे क्या होगा तुम्हारा सेटिस्फाई होगा। तो लेवल ऑफ इनकम कांस्टेंट है तो ऑब्वियसली दोस्तों पहले तुम्हारा इनकम पचास हजार था, अब भी पचास हजार है। पहले मान लो फॉर एग्जाम्पल शेंगदाने आते थे मान लो पाँच सौ रुपए, पाँच सौ नहीं बहुत ज्यादा हो गए बाबा, कितने के आते, दो सौ रुपए किलो। और मान लो एक आध दिन वहां पे हो गए समझो हजार रुपए किलो, दो साल बारिश नहीं, हजार रुपए किलो, तुम लेंगे क्या? तुम नहीं लेंगे शायद, बोलेंगे मरने देना उधर। समझा क्या नहीं समझ? बादाम खाएंगे उससे अच्छा, सस्ते हो जाएंगे ना बादाम उससे, <laughs> ठीक है। ध्यान में आ रहा है कि मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, वैसी वाली बात, ठीक है। तो वो हो गया। दूसरा पॉपुलेशन उतना ही दोस्तों, तो डिमांड उतना ही रहेगा, चेंज थोड़ी ना होगा। आगे सब्स्टिट्यूट गुड्स के प्राइसेस उतने ही है, मतलब जो तुम्हारे वहां पे डिटर्मिनेंट थे ना दोस्तों, जो तुम्हारे वहां पे क्या थे बोलो डिटर्मिनेंट थे, डिटर्मिनेंट वो सारे के सारे डिटर्मिनेंट एक्सेप्ट देखो चार चीजें, मतलब अगर तुम वहां पे प्राइस ऑफ द कमोडिटी को अगर एक्सक्लूड करोगे, नेचर ऑफ प्रोडक्ट को अगर एक्सक्लूड करोगे, उसके बाद एडवर्टाइजमेंट यानी अदर फैक्टर, ये चार चीजें छोड़ के है ना वहां पे बाकी के जो भी तुम्हारे डिटर्मिनेंट थे क्या वो सभी के सभी तुम्हारे एजम्पशन रहेंगे, सिर्फ ये चार नहीं आएंगे उसमें, तुम्हारे सारे डिटर्मिनेंट एक्सेप्ट ये चार चीजें। मुस्तकीम इधर ध्यान दे तू, ठीक है। हाँ तो ये क्या रहेंगे मुझे यहाँ पे बोलो, आपके एजम्पशन रहेंगे। बोलो समझा क्या? तुमको ये सब क्या रखना है सोनल यहाँ पे बोलो, constant, income constant, population constant, substitute goods constant, complementary goods का प्राइस कांस्टेंट, फ्यूचर का price constant, habit taste fashion constant, taxation policy constant, तो एजम्पशन वहां पे तुम्हारे सेटिस्फाई हो जाएंगे। बोलो क्लियर है क्या तक इतना, ठीक है। अभी देखो नेक्स्ट ध्यान दो आगे उन्होंने तुम लोगों को आप दिया exception to the law of demand. अभी देखो नॉर्मली अपना डिमांड कैसा होता है बोलो, कर्व कैसा होता है नॉर्मली अपना, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड होता है, ऐसा दिख रहा है क्या? लेकिन एक्सेप्शन में उल्टा हो जाएगा ये, मतलब प्राइस बढ़ा तो डिमांड और बढ़ेगा। <laughs> भारी क्या नहीं काम है, है क्या नहीं बताओ? नॉर्मली कैसा रहता है सावन, अरे सावन सावन ऐसा रहता, ऐसा ऐसा रहता, ऐसा ऐसा कर, ऐसा करना, अरे करना ऐसा, ऐसा होता है नॉर्मली, ठीक।
ऐसा। अरे क्या ना, कर रहा हूँ ना।
अरे ऐसा करना, ऐसा होता है, ठीक है। लेकिन एक्सेप्शन में कैसे होगा?
ऐसा।
ऐसे होगा, ऐसे। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूँ? ठीक है, अभी ध्यान दो सुनो, तो एक्सेप्शन <laughs> अभी कैसा होगा बोलो, लेफ्ट टू राइट अपवर्ड रहेगा। लेफ्ट टू राइट कैसा रहेगा बोले, यहाँ पे अपवर्ड रहेगा बच्चों, समझा क्या नहीं समझा? ठीक है। अब ऐसे कौन सी चीज है ध्यान दो, आकाश बाल बाद में बना बेटा, इधर ध्यान दे पहले, ठीक है। हम्म, अभी देखो सुनो, पहला है गिफन पैराडॉक्स। गिफन मतलब क्या, भंगार क्वालिटी की goods, it is also called as inferior goods, ठीक है। तो वो क्या बोलता वहां पे कि बाबा अभी जैसे देखो ना, मान लो कि फॉर एग्जांपल लोगों का इनकम बढ़ा तो तुम भंगार क्वालिटी के गुड्स ही यूज करना चालू करेंगे क्या बताओ?
समझ रहे हो क्या? आप लोग क्या करोगे, instead of buying that Giffen goods you will prefer what, normal goods को लेंगे अपन, वहां पे अच्छे गुड्स लेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे तुम्हारा क्या है बोले एक्सेप्शन है। बोलो समझा क्या नहीं समझा? इसका प्राइस बढ़ा तो तुम क्या सोचते हैं मरने, मतलब इसका प्राइस अगर कम हो गया मान लो गिफन गुड्स में तो डिमांड बढ़ना चाहिए ना, लेकिन यहाँ पे क्या होता है वो क्या सोचता मरने देना, ये प्राइस और सस्ता हो गया, उससे अच्छा इतने इसमें जो अच्छा आता रहेगा वो ले लेंगे अपन। तो गिफन गुड्स में वहां पे तुम्हारा प्राइस भले ही कम हो जाएगा तो भी तुम्हारा उसका डिमांड वहां पे कम होता, उसका डिमांड तुम्हारा वहां पे बढ़ता नहीं है, उसका डिमांड उल्टा कम हो जाता है, समझा कि? इसलिए एक्सेप्शन है। मानदार वो लाइट लगा रहे जरा बैठा, तेरे पीछे से कुछ भी चमक रहा है, मेरे को डर लग रहा है इधर, ठीक है। आगे देखो, नहीं तो लाइट बिल मेरे पास भेज, मैं भर दूंगा, लाइट लगा जा रहा है, कंजूस इंसान। आगे देखो नेक्स्ट क्या दिया उन्होंने, प्रेस्टीज गुड्स। जैसे नेटफ्लिक्स पे मूवी देख रहा है, मस्त फील ले रहा है एकदम। आगे देखो क्या दिया मुझे यहाँ पे, बोलो प्रेस्टीज गुड्स। प्रेस्टीज मतलब क्या दोस्तों, जो एक्सपेंसिव होते, स्टेटस ऑफ सिंबल होते, बराबर है क्या? अभी देखो ना पहले के जमाने में वहां पे देखो लोग है ना बुलेट लेते थे, राजदूत गाड़ी लेते थे, बराबर है गलत है? ये क्यों लेते थे मुझे बोलो, एक स्टेटस सिंबल लेते थे, बराबर है गलत। लेकिन आजकल अगर आप देखोगे तो समझ रहे हो ना, तो कुछ कुछ चीजें ऐसी रहती दोस्तों जो सिर्फ स्टेटस के लिए लोग लेते। कैसे लेते बोलो, सिर्फ स्टेटस के लिए लेते। बोलो समझा क्या नहीं समझा आपको, ठीक है, वैसी बात। नेक्स्ट उन्होंने वहां पे दिया हमको स्पेकुलेशन, सट्टा। मान लो अभी प्राइस बहुत ज्यादा है लेकिन तुमको लग रहा और बढ़ेगा, अभी तो और बढ़ेगा, समझा कि मैं क्या बोल रहा, प्राइस ऑलरेडी ज्यादा है लेकिन तुमको लग रहा और बढ़ेगा, तो लो फिर और लेंगे क्या नहीं लेंगे मुझे बताओ, लेंगे लोग, वैसी बात। आगे प्राइस इल्यूजन, भ्रम, भ्रम होता है कि नहीं होता है? देखो जनरली है ना, लड़की और महिलाओं के साथ ज्यादा होता है, मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ बेटी, सच है, ठीक है। ऐसा होता है देखो, जैसे ना फॉर एग्जाम्पल एक तुमको मान लो कि सामने वाले, तुम मान लो कि वो लाने गए क्या, फुसफुस परफ्यूम लाने गए मान लो, ठीक है। मान लो सामने वाले ने तुमको एक बताया पाँच सौ रुपए का, दूसरा बताया आठ सौ रुपए, तुम क्या बोलेंगे आठ सौ का है मतलब भारी रहेगा, वाह वाह। होता है कि नहीं होता है मुझे ऐसा बताओ, ध्यान में आ रहा है क्या पक्का? वो बता कि बॉक्स चेंज करते, बाटली चेंज करते, परफ्यूम वही रहता, ठीक है। समझ में आया कि मैं क्या बोल रहा हूँ तुम लोगों को? तो इसको अपन क्या बोलते हैं, महंगा मतलब अच्छा होता है कि नहीं होता है क्रिश ऐसा बहुत बार? उसका किधर चल रहा है क्या मालूम, जाने बेटा तेरा मेरे पास,
Yes sir.
हाँ ठीक है। तो इसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं बोलो, प्राइस इल्यूजन बोलते हैं, ठीक है। ध्यान में आया क्या पक्का? अगर प्राइस बढ़ा तो मतलब लोगों को रहता है महंगा है मतलब अच्छा है, ठीक है, वैसे वाली बात। आगे इग्नोरेंस, कुछ लोग रहते हैं दोस्तों बहुत इग्नोरेंट रहते हैं प्राइस के बारे में, उनको कोई मतलब नहीं है, चीज चाहिए मतलब चाहिए, काम हो गया बात खत्म। बोले समझा क्या नहीं समझा मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। अरे मुस्तकिम चने खा रहा क्या, क्या खा रहा बेटा तू कब से, ऐसा कौन खाता है चने, ऐसा क्या खाते पता है तेरे को? हाँ ऐसा खा रहा है एकदम फील लेके। भैया तो ध्यान दे इधर, ये जैसे करने को नॉर्मल ऐसे खा चने, आपने चने चने का ऐसा खाएंगा तो कैसा लगेगा बाबू मेरे को, येड़े है। आगे देखो चलो इधर इग्नोरेंस, तो देखो यहाँ पे ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ।
तो अभी समझो मेरी बात को, कुछ कुछ लोग कैसे रहते दोस्तों, प्राइस इग्नोरेंट रहते, बराबर है क्या नहीं? मतलब उनको मार्केट में प्राइस से कोई लेन देन नहीं। बहुत बार मेरे साथ ये केस में होता है ऐसा, मान लो मेरे को है ना, मान लो मतलब सच्ची पसंद है, वाटरमेलन बहुत ज्यादा पसंद है, ऑरेंज बहुत ज्यादा पसंद है, मैंगो अप्रतिम पसंद है, बोर पसंद है, सीताफल पसंद है, बहुत पसंद है, ठीक है। अभी देखो नॉर्मली जो वाटरमेलन मिलता है वो पच्चीस रुपए किलोग्राम मिलता है, बीस रुपया, पच्चीस रुपये, तीस किलो, तीस रुपया, ठीक है। अभी मैं उस दिन वाटरमेलन लाया था वहाँ पे, उसने वो बता लगे पच्चीस रुपए से ही दे दिया मेरे को, पहचान का है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि नहीं, चालीस रुपया लगा देते हैं, मान लो हौले जैसा होता है ऐसा। तो यार वो चीज चाहिए मतलब चाहिए, बात खत्म, फिर उसका प्राइस कुछ भी रहने होता है कि नहीं होता है बोला ऐसा, तो उसको क्या बोलते हैं, इग्नोरेंट। मतलब वहां पे प्राइस ज्यादा रहेगा तो भी डिमांड करेंगे। आगे हैबिचुअल गुड्स, तुम तो लत लग गई लग गई, प्राइस गया भाड़ में, खाना नहीं मिला तो भी चलेगा, काम तो करके जाएंगे। समझ में आया क्या तुमको? हैबिचुअल गुड्स है दोस्तों, हैबिचुअल, जिसके बिना आप जी नहीं सकते हो। आप समझ रहे हो मेरी बात मैं क्या बोल रहा हूँ? तो वो केस में आपका वहाँ पे डिमांड होगा। अभी देखो लास्ट कंसेप्ट है दोस्तों इसका, एक है वे-, देखो अभी तुम्हारा है ना वहां पे ना एक कंसेप्ट है, उसको अपन वहां पे, अरे आकाश लाइट लगा बाबा, नहीं दे देंगे तो मोमबत्ती लगा, कुछ तो लगा, लेकिन
लाइट चली गई।
तो मोमबत्ती नहीं क्या घर में? या तो माचिस जलाते रहे ऐसे
अंधेरे की कहाँ दिखेगी? अंधेरे की कहाँ दिखेगी सर?
ऐसे माचिस जलाते रहे, माचिस चलने दे बेटा, ऐसा दस काड़े बेटा लेके ऐसा ऐसा चलने दे, मस्त चलेगा तेरा क्लास होने तक, ठीक है। हाँ मिसाल बुझनी नहीं चाहिए बेटा, अपनी मशाल बुझनी नहीं चाहिए, ठीक है।
लाइट
हाँ तो दिख रहा नहीं ना मेरे को, डर रहा ना मैं, तेरे हेडफोन चमक रहे, दांत चमक रहे, बस डर रहा ना मैं बेटा बहुत, ऐसा क्या कर रहा है तू? चलो सम, सामने से कोई तो टॉर्च मार रहा बाबा, ताते विंचू आ गया इधर, दिखने लगा ना मेरे को, वो नहीं क्या वो कौन सी मूवी है उसमें देखो, हाँ वो नहीं कि गुड्डी आती देखो, एक लड़की आती है दो इस शेंडी वाली ऐसे करती है, वैसा दिख रहा है बीच बीच में वो मेरे को।
स्माइल।
हाँ चलो आगे देखो जल्दी से फटाफट, ठीक है। अभी देखो दोस्तों बेसिकली ना वहाँ पे दो तरीके के डिमांड चेंज होती है, ओके। मतलब तुम्हारे क्वांटिटी डिमांडेड का चेंज होने की ना वहाँ पे दो वजह हो सकती है। कितनी वजह हो सकती है? दो। किसी भी गुड्स का डिमांड है दो वजह की वजह से चेंज होगा। एक तो होगा तुम्हारा प्राइस की वजह से, और दूसरा होगा ए बेसिकली चैप्टर समझे लेकिन पक्का क्या नहीं समझे? पक्का क्लियर है ना, ध्यान में आ रहा है ना sir? Law of demand, law of supply, inflation कोई रोल नहीं होता क्या अपने सिलेबस में? नहीं होता है। आगे जाओ क्या मुझे बताओ जल्दी से, ओके। हम्म, अभी देखो तो प्राइस आणि अदर फैक्टर, ऐसे दो चीजों के वजह से वहां पे क्या होता है बोलो, डिमांड तुम्हारा चेंज होता है, समझा क्या? इन्फ्लेशन मतलब प्राइस बढ़ेगा ही ना राजा, तो प्राइस बढ़ा तो डिमांड क्या होगा? तो क्या सिखा रहा मैं कब से? सिर्फ उसने टेक्निकल लैंग्वेज में पूछा। इन्फ्लेशन मतलब क्या? इंक्रीज इन द प्राइसेस। तो whenever prices of any goods increases, demand will decrease and supply will increase. ठीक है, चलो कोई बात नहीं। अभी देखो यहाँ पे क्वांटिटी डिमांडेड के दो चीजें हो सकती है डिफर होने, पहला प्राइस, दूसरा अदर फैक्टर। अभी इतना याद रखो, अगर प्राइस की वजह से चेंज हो रहा ना तो तुम्हारे अदर फैक्टर कांस्टेंट रहेंगे, समझा कि मैं क्या बोल रहा हूँ? अदर फैक्टर की वजह से चेंज होगा तो प्राइस कांस्टेंट रहेगी, ये रूल याद रखना। बोलो समझा क्या नहीं समझा? पक्का क्लियर है यहाँ तक? अभी ध्यान दो, सुनो मेरी बात, ठीक है। अभी देखो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा पता है क्या, जब भी प्राइस चेंज होने की वजह से डिमांड चेंज होती है ना, उसको अपन यहाँ पे बोलते हैं वेरिएशन इन डिमांड। क्या बोलते हैं बोलो? वेरिएशन इन डिमांड, समझा क्या? अरे श्याम लक्ष तिकडं। और जब भी अदर फैक्टर चेंज होने की वजह से चेंज हो, इसको अपन वहां पे क्या बोलते हैं बोलो? चेंज इन डिमांड। क्या बोलते हैं यहाँ पे अपन उसको बोलो? चेंज इन डिमांड बोलते हैं। बोलो इतना समझा क्या आप लोगों को पक्का? ठीक है। अभी वेरिएशन में दो टाइप है, पहला है तुम्हारा वहां पे एक्सपांशन, क्या है मुझे यहाँ पे बोलो? दूसरा है तुम्हारा कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड। चेंज में दो है, पहला है इंक्रीज इन डिमांड और दूसरा क्या है मुझे यहाँ पे बोलो? डिंगरी क्या? डिक्रीज इन डिमांड। दूसरा क्या होता है मुझे यहाँ पे बोलो? डिक्रीज इन डिमांड, समझा क्या? अभी यहाँ पे क्या होगा, ज्वाइन करना यार, तो कैसे लोग है रे तुम? दिख रहा किधर दिख रहा तेरे को? नहीं उसको
उसका फोन है ना इधर।
फोन चालू है क्या उसका? बोला रहता मैंने अभी। देखो ब्रिज के नीचे बैठ के काम करने को पैसे दे, रिचार्ज करने को नहीं है ना। अभी देखो सुनो मेरी बात, ध्यान दो इधर,
ठीक है।
वड़ा पाव खाने को सबके साथ। आगे देखो एक्सपांशन, एक्सपांशन में यहाँ पे क्या आएगा देखो ध्यान दो, एक्सपांशन में क्या आएगा समझो। चलो मजाक कर रहा था बेटा, बड़ा अच्छा लड़का है वो, ठीक है, उसके घर वालों को छोड़ के सबका सुनता हूँ।
बराबर है।
अभी देखो सुनो मेरी बात, यहाँ पे क्या एक्सपांशन दिया है, बराबर है क्या? एक्सपांशन मतलब क्या रे, प्राइस बढ़ा तो डिमांड भी बढ़ेगा, बराबर है, गलत है मुझे बोलो। अभी देखो ध्यान दो, ये तुम्हारा यहाँ पे डिमांड कर्व है, ठीक है। अरे यार ज्वाइन कर मेरे भाई, यहाँ पे तुम्हारा क्वांटिटी रहेगा, यहाँ पे तुम्हारा क्या रहेगा, प्राइस रहेगा, बराबर है क्या? पहले तुम्हारा ऐसा था यहाँ पे, मतलब इधर प्राइस था नहीं इधर डिमांड था, ऐसा था। अभी प्राइस सॉरी इधर प्राइस था इधर डिमांड था, अभी प्राइस नीचे आया डिमांड आगे जाएगा ना, तो ये ऐसा रहेगा तुम्हारा। तो तुम्हारा क्या होगा मुझे पता है कि यहाँ पे देखो ये ना तुम्हारा ऐसा जाएगा, ऐसा, डाउनवर्ड मूवमेंट होगा। कैसा मूवमेंट होगा? Left to right downward movement होगा। जब भी जगह पे ऊपर नीचे होता है ना उसको मूवमेंट बोलते हैं, और जब जगह छोड़ के आगे या पीछे जाते हैं उसको शिफ्ट बोलते हैं। बोलो समझा क्या? क्लियर है क्या? एक बार इधर देखो, नीचे मत दिखो लगेज। ये तुम्हारा डिमांड कर्व है, ये डिमांड कर्व अगर जगह पे नीचे या ऊपर जाएगा तो मूवमेंट बोलेंगे, और डिमांड कर्व अपनी जगह छोड़ के आगे या पीछे जाएगा तो शिफ्ट बोलेंगे। समझा क्या? तो तुम्हारा जो भी है वेरिएशन वाला कंसेप्ट है दोस्तों, ये वेरिएशन में तुम्हारा सिर्फ और सिर्फ क्या होगा बोलो? मूवमेंट होगा। समझा क्या? जैसे देखो ये तुम्हारा कर्व है, तो तुम्हारा लेफ्ट टू राइट पहले यहाँ पे प्राइस था, यहाँ पे क्वांटिटी था, मान लो तुम्हारा ऐसा, मतलब आप समझ रहे हो ना मेरी बात है, पहले तुम्हारा इधर था, फिर तुम्हारा प्राइस कम हुआ, डिमांड और बढ़ा, इधर बढ़ा डिमांड, इधर से इधर गया। समझा क्या? तो तुम्हारा क्या होगा? डाउनवर्ड शिफ्ट, डाउनवर्ड मूवमेंट होगा, left to right downward movement होगा। किसमें मुझे बोलो? एक्सपांशन में। कॉन्ट्रैक्शन में क्या होगा? तो पहले प्राइस इधर था, डिमांड इधर था, इधर था पॉइंट, अभी प्राइस बढ़ा, डिमांड कम, मतलब इधर से इधर जाएगा। That is what left to right upward shift होगा, लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगा, upward, right to left, left to right, right to left, right to left upward shift होगा। उसको क्या बोलेंगे बोला अपन? मूवमेंट। शिफ्ट नहीं यार, क्या बोल रहा हूं मैं, मूवमेंट होगा, मूवमेंट, शिफ्ट नहीं होगा बच्चों। एक्सपांशन में क्या होगा? अरे यार अस्मिता तू अकेले बड़बड़ करती क्या, रुकना जा रहा, कब से बड़बड़ कर, रुक बाबा जा रहा। देखो एक्सपांशन में क्या होगा तुम्हारा? लेफ्ट टू राइट मूवमेंट होगा, डाउनवर्ड मूवमेंट, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन में क्या होगा मुझे यहाँ पे बताओ? Right to left upward movement होगा। बोलो समझा क्या नहीं समझा आपको? पक्का क्लियर है क्या मुझे बताओ? ठीक है। इंक्रीज में क्या होगा पता है क्या? अभी देखो इंक्रीज में क्या होगा, ये तुम्हारा ये समझो प्राइस तुम्हारी कांस्टेंट है ना, चेंज में तुम्हारा प्राइस कांस्टेंट रहता क्या नहीं? हाँ, तो अभी तुम्हारा डिमांड कर्व मान लो इधर है, अभी तुम्हारा डिमांड कर्व आगे चले जाएगा, फिर प्राइस कांस्टेंट है ना यार, तो तुम्हारा राइटवर्ड शिफ्ट होता है। आणि डिक्रीज में क्या होगा, तुम्हारा प्राइस कांस्टेंट है, पहले इधर था अभी इधर आएगा, तो लेफ्टवर्ड शिफ्ट या बैकवर्ड शिफ्ट बोलते हैं अपन इसको। इसको क्या बोलते हैं? फॉरवर्ड शिफ्ट बोलते हैं, फॉरवर्ड शिफ्ट। इसको क्या बोलते हैं? बैकवर्ड शिफ्ट बोलते हैं। समझा क्या? इसको कौन सा मूवमेंट बोलते हैं? डाउनवर्ड मूवमेंट बोलते हैं। इसको कौन सा मूवमेंट बोलते हैं? अपवर्ड मूवमेंट बोलते हैं। बोलो समझ में आया क्या नहीं आया तुमको? ये एमसीक्यू में आता वाला क्या, डाउनवर्ड, अपवर्ड, फॉरवर्ड, बैकवर्ड? तो इंक्रीज एंड डिक्रीज में शिफ्ट होता, और एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन में क्या होता? मूवमेंट होता, आइदर अपवर्ड मूवमेंट और डाउनवर्ड मूवमेंट। अपवर्ड कब होगा? एक्सपांशन के केस में। डाउनवर्ड कब होगा? कॉन्ट्रैक्शन के, नहीं माय मिस्टेक, डाउनवर्ड मूवमेंट कब होगा तुम्हारा? एक्सपांशन के केस में। अपवर्ड मूवमेंट कब होगा? कॉन्ट्रैक्शन के केस में। ठीक है, तुम्हारा फॉरवर्ड शिफ्ट कब होगा? इंक्रीज के केस में। बैकवर्ड शिफ्ट कब होगा? डिक्रीज के केस में। बोलो समझा क्या नहीं समझा? याद रहेगा क्या मुझे बताओ? ठीक है, मैं वापस बोलता हूँ, वेरिएशन के केस में तुम्हारा क्या कांस्टेंट रहेगा? अदर फैक्टर कांस्टेंट रहेंगे, प्राइस चेंज होगा। आणि चेंज के केस में क्या होगा, प्राइस कांस्टेंट रहेगा, अदर फैक्टर चेंज होंगे। क्लियर है क्या मुझे बताओ? तो एक्सपांशन, कॉन्ट्रैक्शन, इंक्रीज, डिक्रीज आएगा आप लोगों को। एक बार आप पक्का पढ़ लोगे क्या मुझे बताओ ये चैप्टर को जल्दी से? घर पे जाके आज इसको पक्का पढ़ोगे, आठ मार्क है दोस्तों, मजाक मत करना, ठीक है। कल मैं आप लोगों को इलास्टिसिटी ऑफ जो डिमांड वाला चैप्टर है ना वो पढ़ाऊंगा, और बस उतना ही पढ़ा पाऊंगा दोस्तों, चाह के भी ज्यादा तो नहीं पढ़ा पाऊंगा आप लोगों को मैं, ठीक है। इतना करके आओगे पक्का अच्छे से, कोई दिक्कत मुझे बताओ जल्दी से यहाँ तक, पक्का। कल दो चैप्टर लेंगे अपन, सुनो, थ्री बी लेंगे यानी फोर लेंगे कल, थ्री बी कल शार्प छह बजे लिंक दे दूंगा मैं, छः छः पाँच तक लिंक दे दूंगा। आज भूख लगी थी तो मैं ब्रेक लेने को गया था थोड़ा सा, पोटा पानी साठी गेलो होतो मी, ठीक है। तो अपन कल क्या करेंगे, पहले थ्री बी ले लेंगे यानी फिर फोर ले लेंगे, चलेगा क्या? पक्का क्लियर है क्या मुझे बताओ, ठीक है। चलो तो थैंक यू सो मच, आज पक्का इतना कर लेना, बाकी का जो भी है कल देख लेंगे। कल accounts का सुबह कितने बजे अपना, दस बजे, ठीक है। चलो बाय।
सर आज के अकाउंट accounts की रिकॉर्डिंग नहीं डाली आप।